नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल के ऊपर। मेरा नाम है संदीप। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल के अंदर और डिटेल्स के अंदर देख रहे हैं, आज का हमारा सेशन, आज का हमारा टॉपिक जो है Highway Engineering. Highway Engineering से रिलेटेड जितने भी पोर्शन आते हैं, चाहे वो हाईवे की हिस्ट्री से रिलेटेड हो, चाहे वो ज्योमेट्रिक डिजाइन से हो, सारे पोर्शन हम कवर करेंगे और साथ ही साथ में इनके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस और जो डेटा बेस्ड क्वेश्चंस हैं, कैसे एग्जाम में हमसे पूछे जाते हैं, वो सारे हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग। चलिए दोस्तों जल्दी से शुरू करते हैं। और अगर आपने अभी तक TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं कर रखा है तो TELEGRAM CHANNEL आप ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आपको मिलेंगी अपडेट्स और नोटिफिकेशन। साथ ही साथ में वहां पे दोस्तों आपको PDF जो भी सब्जेक्ट रिलेटेड है, मैराथन रिलेटेड है, कैसे भी सेशंस की कैसी भी PDF हो, वो आपको सारी वहां पर अपडेटेड मिलेंगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक है, आप उस पर क्लिक करके भी टेलीग्राम या फिर कोई भी सोशल मीडिया जो चैनल है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे उनके लिंक्स जो हैं वो दिए हुए हैं। Let us begin with road engineering. क्योंकि ये मैराथन सेशन है तो यहाँ पर बिल्कुल बेसिक डिटेल्स जो हैं उनके ऊपर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है कि रोड इंजीनियरिंग या Highway Engineering की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी। ऑब्वियस सी बात है कि एक जगह से दूसरी जगह अगर जाना है, पुराने समय से भी अगर हम देखें तो रोड ट्रांसपोर्ट जो है वो सबसे पहला मीडियम था एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करने का, चाहे मटेरियल को पहुंचाने का, गुड्स को पहुंचाने का। तो इसीलिए उस मीडियम को हम और कंफर्टेबल बना सकें और सेफ बना सकें, इसीलिए हमें Highway Engineering की ज़रूरत पड़ी। Highway Engineering स्टार्ट करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि इन्वेस्टिगेशन जो करनी होती है हमें, इनके बारे में। सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग। चलिए let us begin. तो दोस्तों कोई भी रोड प्रोजेक्ट जो है वो आपको अगर स्टार्ट करना है तो उस रोड प्रोजेक्ट के अंदर पहले आपको सर्वे करना होगा या इन्वेस्टिगेशन करना होगा। इसके चार टोटल स्टेप होते हैं, जिनमें से सबसे पहला आपका रहने वाला है मैप स्टडी, फिर उसके बाद रिकॉन्सेंस सर्वे, फिर प्रिलिमिनरी Then you will go for location survey. Reconnaissance survey के अंदर आप मोटी मोटी तौर पे जो जानकारियां जुटाते हैं वो होता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया था सीक्वेंस क्या होता है इनका। कोई भी चीज हम परचेज करते हैं तो उससे पहले हम उसका एमआरपी लेबल जरूर देखते हैं। तो वही आप यहां पर याद रख सकते हैं कि आप एमआरपी लेबल से इसको याद रख सकते हैं, आप इसको एमआरपी लेबल से याद रख सकते हैं। ठीक है, MRP, map study, reconnaissance survey, preliminary, फिर लोकेशन। रिकॉन्सेंस सर्वे जो हमारा होता है इसके अंदर हम मोटे मोटे तौर पे जानकारियां जुटाते हैं, किस जगह से किस जगह को कनेक्ट करना है, वो जगह कैसी है, वो लैंड फीचर्स वहाँ के कैसे हैं, क्या प्लेन रीजन है, हिली रीजन है, रोलिंग टेरेन है, किस प्रकार का टेरेन है, इसके बारे में जानकारियां जुटाते हैं। मटेरियल कहाँ से आएगा, लेबर कहाँ से आएगा, इसके बारे, इसके बारे में मोटे मोटे तौर पे जानकारियां जो है वो हम पता करते हैं। और कोई भी पॉसिबल रूट्स कैसे कैसे इन दो लोकेशंस को, एक लोकेशन दूसरी लोकेशन, कैसे हम इन दोनों को कनेक्ट कर सकते हैं, इनके पॉसिबल रूट जो हैं वो बना लिए जाते हैं। फिर आता है प्रिलिमिनरी सर्वे। प्रिलिमिनरी सर्वे के अंदर हम ऑल्टरनेट अलाइनमेंट्स जो हैं वो पता करने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से बेस्ट पॉसिबल वे जो है इन तीन चार रूट जो हमारे थे इनमें से बेस्ट कौन सा पॉसिबल होगा। फिर सर्वे जो है वो prismatic compass, plane table, theodolite, ये सारे सर्वे भी वहां पर किए जाते हैं। To collect all necessary information and details of topography, drainage and soil of various alignments found after the reconnaissance survey. और फिर अलग-अलग अलाइनमेंट्स को कंपेयर करके एक बेस्ट अलाइनमेंट हम फाइनल कर लेते हैं। फिर उसके बाद जाकर के उसके ऊपर डिटेल सर्वे जो लोकेशन सर्वे है वो आपको वहां पर होगा। हिस्ट्री ऑफ Highway Engineering की अगर हम बात करें तो दोस्तों Highway Engineering की शुरुआत जो है आप यूं मान सकते हैं कि असीरियन एम्पायर या फिर एंशिएंट रोड्स जो हमारी शुरू हुई थी जब मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन के वक्त व्हील डिस्कवर हुआ था। उसके बाद आया था दोस्तों सबसे पहले जो रिकॉर्ड है वो है असीरियन एम्पायर ने लगभग 1900 बीसी के अराउंड जो पहला रिकॉर्ड जो पाया जाता है रोड के कंस्ट्रक्शन का वो आपको मिलता है। रोमन रोड्स जो है वो बहुत पुरानी रोड्स हैं, कुछ रोड्स तो आज तक एग्जिस्ट कर रही हैं इन रोड्स के अंदर। तो इनमें खास चीजें क्या थी या खास बात क्या है जिसके ऊपर हमें फोकस करना है वो कुछ इस प्रकार से है कि इन रोमन रोड्स की जो थिकनेस होती थी या जो डेप्थ कह लीजिए आप वो बहुत ज्यादा थी और इसके अंदर बहुत हैवी स्टोन्स का यूज किया गया था। जब इतनी ज्यादा थिकनेस होगी रोड की तो इनका कंस्ट्रक्शन भी ऑब्वियसली बहुत महंगा पड़ा था।
इसके अंदर 0.75 से 1.2 मीटर थिकनेस, ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से ये याद रख सकते हैं कि लगभग किस रेंज का 0.75 से 1.2 मीटर थिकनेस जो है यहाँ पर रोड की थी, जिसके ऊपर लार्ज स्टोन के स्लैब्स ऊपर और नीचे भी स्टोन, साइड में कर्व स्टोन जो है वो प्रोवाइड किए गए थे और बीच के अंदर आपको ब्रोकन स्टोन्स जो हैं लाइम कंक्रीट के अंदर पुट करके प्रोवाइड किए गए थे। तो इतनी सी चीज आप इसके अंदर याद रख सकते हैं। Next moving on to Tresaguet construction, जो फ्रांस के अंदर अगर हम बात करें तो रोमन एम्पायर के बाद कोई और कंट्री ने थिक कंस्ट्रक्शन रोड्स का नहीं यूज किया। इसके बाद जो ट्रेसगेट कंस्ट्रक्शन या फ्रांस की अगर हम बात करें तो लगभग 2.7 मीटर जो है वो रोड की थिकनेस थी और इसके अंदर ब्रोकन स्टोन्स जो हैं वो यूज किए गए, नीचे हैवी स्टोन, ऊपर जो है वो ब्रोकन स्टोन्स का इस्तेमाल किया गया। Pierre Trezeguet developed an improved method which proposed that thickness of construction need only to be in the order of 30 centimeter. Roman के अंदर ये बात बोली गई थी कि लगभग 0.75 से 1.2 मीटर थिकनेस है रोड की इस केस में, यहाँ पर रोमन्स के केस में, लेकिन पियर ने बोली ये बात कि 30 सेंटीमीटर ही बहुत है यहाँ पर। जॉन मेटकाफ ने भी सेम टाइम पर इसी के ऊपर वर्क किया, लेकिन उनका वर्क ऑन रिकॉर्ड इतना नहीं आ पाया जितना पियर ट्रेसगेट का आया था। फिर उसके बाद दोस्तों फ्रांस के अंदर अगर हम बात करें तो इसके अंदर 200 एम एम पीस, अ, पीसेस जो थे क्वेरिड स्टोन के, उनका इस्तेमाल किया गया। जो लेयर्स बनाई गई 25 एम एम का स्टोन यूज कर करके 200 एम एम की लेयर्स जो है वो फॉर्म की गई थी। तो इतना सा इसके बारे में आप याद रख सकते हैं। थॉमस टेलफोर्ड ब्रिटिश कंस्ट्रक्शन की अगर हम बात करें, founder of Institution of Civil Engineer at London, believed in using heavy foundation stone above subgrade in order to keep the foundation firm, और उन्होंने क्रॉस स्लोप जो है वो भी प्रोवाइड किया। उसके बाद मैकेडम आ गए। मैकेडम ने क्या किया कि हैवी फाउंडेशन स्टोन की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ज़्यादा स्ट्रेस जो आता है वो टॉप की लेयर्स के अंदर आता है, टॉप की लेयर्स को अच्छा बनाएंगे हम तो नीचे की लेयर तक जाते जाते स्ट्रेस वैसे ही रिड्यूस हो जाता है यहाँ पर। तो ये बात मैकेडम ने बताई। मैकेडम ने जो कंस्ट्रक्शन बताया, मैकेडम की रोड जो थी उसके अंदर ब्रोकन स्टोन्स और उनके अंदर स्टोन डस्ट जो है वो यूज किया गया। हैवी प्रेशर के साथ उनको अगर हम कॉम्पैक्ट कर दें तो वो मैकेडम रोड्स बन जाती हैं। फिर बाद में फर्दर इनके अंदर आगे और एडवांसमेंट हो गए, बिटुमिन जो है उसका इस्तेमाल किया गया या फिर कंक्रीट की पेवमेंट जो है उनके ऊपर हम आ गए। वाटर बाउंड मैकेडम के अंदर ब्रोकन स्टोन्स होंगे, स्टोन डस्ट होंगी, पानी होगा, हैवी वे, जो वेट से उसको कॉम्पैक्ट कर दिया जाएगा। बस इतनी सी चीजें इनके बारे में आप याद रखिएगा। मॉडर्न रोड्स आगे डेवलप हुई, या फिर अगर इंडिया की हम बात करें तो इंडिया के अंदर मेन मेन बातें डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों, ये एग्जाम से पहले का मैराथन session है तो इन कहानियों का ज़्यादा कोई पॉइंट नहीं है। एग्जाम के हिसाब से कहाँ क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन पे फोकस करेंगे। 1927 में एम आर जयकार, जयकार कमेटी जो है वो फॉर्म की गई, एक ऑफिशियल कमेटी जो कि हाईवे डेवलपमेंट या प्लानिंग के बारे में यहाँ पर वर्क करेगी। So this committee came to be known as Jayakar committee, क्योंकि ये एम आर जयकार की अध्यक्षता में बनी थी।
They gave more stress on long term plan और 20-20 साल के प्लान जो है वो बनाए गए। मुख्य बातें और क्या क्या है, आईआरसी का गठन कब हुआ? इंडियन रोड कांग्रेस जो है वो 1934 के अंदर बनी। सेंट्रल रोड फंड जो है 1929 में, एक ऐसे आपको यहाँ पर फंड की जरूरत थी, पैसों की जरूरत थी, जो कि आपका हाईवे प्लानिंग या डेवलपमेंट जो होगा उसको कौन फंड करेगा, पैसे कहाँ से आएंगे, तो उसके लिए सेंट्रल रोड फंड जो है वो डेवलप किया गया। 1939 में मोटर व्हीकल एक्ट आया, जो कि ट्रैफिक लॉज, रेगुलेशंस इन सब के बारे में मोटर व्हीकल एक्ट 1939 के अंदर आया। Central road research institute CRRI 1950 के अंदर आया, ये आपको याद रखना है। फिर पहले अगर रोड प्लान की बात करें तो वो था आपके पास नागपुर रोड प्लान 1943 के अंदर वो शुरू होगा। इसके अकॉर्डिंग रोड्स को क्लासीफाई कर किया गया पांच कैटेगरीज के अंदर, national highway, state highway, district highway और विलेज रोड्स के अंदर, पांच में, ये आपको याद रखना है। नागपुर प्लान के अकॉर्डिंग टारगेट रखा गया था कि 2 लाख किलोमीटर की रोड बनानी है 20 साल के अंदर, और जो डेंसिटी होनी चाहिए वो कुछ इस प्रकार से कि 16 किलोमीटर की रोड होनी चाहिए हर 100 स्क्वायर किलोमीटर एरिया के अंदर। स्टार और ग्रिड पैटर्न इसके अंदर फॉलो किया गया। नेक्स्ट प्लान, ये नागपुर प्लान जो था 1943 से 63 तक चलना था, लेकिन 18 में ही कंप्लीट हो गया, तो 18 साल में ही कंप्लीट हो गया। तो 1961 में बॉम्बे रोड कांग्रेस जो है वो स्टार्ट हो गया। Second 20 year plan was Bombay road Congress. इसके अंदर अगर रोड लेंथ की बात करें टारगेट की, तो फर्स्ट जो हमारा नागपुर प्लान था, तो नागपुर प्लान के अंदर 2 लाख किलोमीटर का टारगेट था। बॉम्बे की अगर हम बात करें तो बॉम्बे के अंदर ये 10 लाख हो गया यहाँ पर। फिर 32 किलोमीटर की रोड बनाएंगे हर 100 किलोमीटर स्क्वायर एरिया के अंदर, तो डबल कर देंगे यहाँ पर डेंसिटी की अगर हम बात करें तो। 1600 किलोमीटर का एक्सप्रेसवे जो है वो भी यहाँ पर कंस्ट्रक्ट किया जाए। फिर उसके बाद बात आई दोस्तों लखनऊ रोड कांग्रेस की 1984 के अंदर। It aimed at constructing a road length of 12 lakh kilometer और 82 किलोमीटर पर 100 स्क्वायर किलोमीटर एरिया के अंदर डेंसिटी कर देने का यहाँ पर टारगेट रखा गया। 20 ईयर प्लान जो तीसरा था लखनऊ वाला जो था, उसके according length of national highways जो कंसीडर की गई वो एरिया ऑफ कंट्री बाय 50 और length of state highway area of state by 25, ये टारगेट रखे गए। जो जो चीजें हाईलाइटेड है वो ऑब्जेक्टिव में अपने आप में एक एक सवाल बनकर आते हैं। नेक्स्ट, नागपुर क्लासिफिकेशन के according national highway, state highway, major district road, other district road और विलेज रोड। आईआरसी 73 कंसर्न्ड है डिजाइन ऑफ रूरल हाईवेज के अकॉर्डिंग। फिर उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम मॉडर्न लखनऊ क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग। आपसे ऑब्जेक्टिव में ये पूछ सकता है which out of the following come under tertiary roads as per modern Lucknow classification, which out of the following comes under tertiary roads. तो प्राइमरी रोड में एक्सप्रेसवे और नेशनल हाईवे को रखा गया, सेकेंडरी के अंदर स्टेट और मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड को रखा गया, और टर्शरी के अंदर अदर डिस्ट्रिक्ट रोड या विलेज रोड जो है उनको रखा गया। क्वेश्चन नंबर 1 के साथ चलते हैं। The Nagpur road plan formula were prepared assuming star और ग्रिड पैटर्न अज्यूम किया गया।
According to the recommendations of famous Nagpur highway plan, all national highway and state highway should be provided with a durable hard pavement. किसके अंदर साथ में? स्टेट हाईवेज के अंदर। Next, stages of engineering surveys for highway location in following order. कौन कौन सा फॉलोइंग ऑर्डर है जल्दी से बताएं, कौन सा ऑर्डर है जल्दी से बताएं। सबसे पहले मैप स्टडी, एमआरपी लेबल से याद रख सकते हैं, MRPL। Next, who was the Surveyor General of Roads in England whose new concept of road construction became known by the year 1827? So John McAdam. Which of the following periods are true? इनमें से कौन सा पीरियड सही है? मेटकाफ 1717 से 1810, टेलफोर्ड की बात करें तो 1757 से 1834 तक, मैकेडम की बात करें तो 1756 से लेकर 1836 तक, और ट्रेसगेट जो है वो 1717 जो अभी हमने देखा 1796। The importance of subgrade drainage and compaction was recognized, and so the subgrade was compacted and was prepared with a cross slope of 1 in 36. In which type of road construction the above statement came into picture? तो ये मैकेडम कंस्ट्रक्शन के अंदर आया था। The planning, design, construction and maintenance of road and roadway facilities to the need of road traffic are covered under. तो ये कौन से टॉपिक के अंदर आता है? Highway Engineering के अंदर आता है। Under which classification of roads paved roads are classified? Paved roads को हम उनके कैरिज वे का टाइप क्या है उसके अकॉर्डिंग क्लासिफाई करते हैं। The following is one of the main features of Roman roads. Roman roads का मेन फीचर क्या था? टोटल थिकनेस जो थी वो 0.75 से लेकर के 1.2 मीटर के लगभग थी। बॉम्बे रोड प्लान जो है वो द्वितीय रोड प्लान था, सेकंड वाला रोड प्लान था, second 20 year. The road classification system which categorize the roads into three classes, primary, was developed in India. Developed in Indian India in कब डेवलप हुआ? तीन क्लासेस के अंदर डिवाइड किया, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी।
तो मॉडर्न लखनऊ के अंदर इसको किया गया। As per IRC, what shall be the maximum length of truck and trailer combination of road vehicle? 18 meter. थोड़ी सी देर में देखेंगे इसको। The road portion used by vehicular traffic is known as carriageway बोलते हैं, जो रोड का वो पोर्शन जो हम इस्तेमाल करते हैं। Level grades may be used in fill sections for road in rural areas. On fill sections in rural areas, crowned pavement and sloping shoulders can take care of surface drainage. Both assertion and reason are true and R is the correct explanation of A. Rural areas के अंदर level grades may be used in fill section for roads in rural areas. जो क्राउन या टॉप मोस्ट पोर्शन प्रोवाइड करते हैं वो सरफेस के ऊपर ड्रेनेज जो है उसका पर्पस वो ही सॉल्व कर देगा। Which one of the following is the chronological sequence in regard to the road construction? Chronological sequence की अगर हम बात करें, सॉरी ऑप्शंस जो हैं वो थोड़े से अजीब हो गए, टाइपिंग सर एंटर प्रेस करना भूल गए यहाँ पे। Trezeguet, Telford, macadam, CBR. Next, the length of national highways as per third 20 year Lucknow road plan is given by. Phone laptop से तो बहुत दूर है दोस्त, एक अजीब सी आवाज इसमें से आती है स्मार्ट बोर्ड में से। Area of the country by 50. Next, the roads connecting major parts of country and capital of state are classified as national highway बोलते हैं, अलग-अलग पार्ट्स ऑफ कंट्री को कनेक्ट कर रहा है अगर। Roads which connect villages with towns of cities are known as village roads. The roads which connect district headquarters of a state are known as, इन्हें बोलते हैं हम स्टेट के जो हाईवे होते हैं, स्टेट के अंदर मेजर जगहों को जो कनेक्ट करते हैं। Which road pattern was assumed to prepare the formula of Nagpur road plan?
Star and grid pattern था। Next, the minimum coefficient of lateral friction for a highway is, lateral coefficient of friction 0.15। थोड़ी सी देर में ये सारी चीजें आ जाएंगी अभी। The period of long term plan for the development of roads in India known as Bombay Plan, 2020 years के थे ये। Following is a symbol of, ये किसका सिंबल है? अब ये आधा अधूरा सवाल है, अगर ऑप्शंस चेंज किए दे, कर दिए जाएं सर्वे के अकॉर्डिंग, सर्वे के अकॉर्डिंग क्या अलग हो जाएगा इस सवाल के अंदर, याद रखिएगा। सर्वेइंग के अंदर भी आता है ये टॉपिक और ये कहीं ना कहीं जो है हाईवे के अंदर भी यूज कर सकते हैं अगर सिंबल्स की बात करें तो। थोड़ा सा आपको दिखने में आसानी हो इसीलिए मैं इसको जूम इन कर देता हूँ। कुछ चीज़ें हैं, कुछ साइन हैं। आजकल, आजकल मतलब पिछले दो एग्जाम्स की बात करें अगर तो ऐसे सवाल आने शुरू हो गए हैं। सिंगल ट्रैक अगर है तो कुछ इस तरीके से सिंबल आपको शो होगा। डबल ट्रैक के लिए यहाँ पर तीन जो लाइंस या फिर ये कह लीजिए दो ट्रैक शो करने की कोशिश है। फिर पक्का रोड को सॉलिड लाइंस बनाई गई, कच्चा रोड को ये जो डैश वाली लाइंस जो है वो बनाई गई। Following is a symbol of, अब ये किस चीज़ का सिंबल है आप यहाँ पर इनमें पहचानने की कोशिश करिएगा। ऑप्शंस में तो unmetalled road, metalled road, village road, bituminous road. So पक्का रोड अगर है तो दो सॉलिड लाइन होती, फिर कच्चा रोड तो दो डैश वाली लाइंस है, फुटपाथ के लिए सिंगल लाइन, फेंसिंग पोस्ट के लिए सिंगल लाइन। अब इनमें आपस में कंफ्यूजन हो जाएगा, पता नहीं लग पाएगा ना कि कौन सी है। फिर टनल रोड अगर आपके पास है तो बीच में इस तरीके से राउंड सर्किल बनाया हुआ है, टनल बनाई हुई है यहाँ पे। कैनाल्स एंड डिचेज है तो इनके लिए तीन लाइंस इस तरीके से ड्रॉ की हुई है आपको। एक्विडक्ट्स हैं तो तीन डैश वाली लाइंस जो है वो यहाँ पर ड्रॉन है। फिर डैम अगर है तो डैम के लिए कुछ इस प्रकार से एक बैरियर बनाया हुआ है पानी के रास्ते के लिए, वो है। ब्रिज की अगर हम बात करें तो ब्रिज के नीचे से अब देखिए, आप यूं मत कहिएगा कि ये कोई डैम है, आप आर्टिस्ट की नज़र से देखें, उसकी भावनाओं को समझें या फिर एसएससी की भावनाओं को समझें। वो कहना चाह रहा है कि देखो ये ब्रिज बनाया, ये ब्रिज के नीचे से पानी जाता हुआ दिखाई दे रहा है ना, तो ब्रिज है। फिर ये स्ट्रीम ऐसे धारा बना दी, फिर ये पॉन्ड बनाया हुआ है, ठीक है पॉन्ड जैसा लग रहा है ये। फॉल्स एंड रैपिड्स ये बनाए गए, फॉल्स एंड रैपिड फॉल जहां पर पानी एक ग्रेड से दूसरे ग्रेड के ऊपर आकर के गिरता है, या जैसे अगर आप कभी राफ्टिंग करने जाते हैं तो पानी जो है वो थोड़ा सा हिल वाली साइड से या अपस्ट्रीम साइड से ऊपर से आ रहा होता है, धीरे धीरे नीचे आता है, तो जिस जगह पर आकर के वो एकदम से स्लोप चेंज करता है अपना, तो वो falls and rapids. Round in embankment कुछ इस प्रकार से ये दो लाइन सेंटर में जो बनाई हुई है इसके ऊपर जा रहा है ये यहाँ पर रोड इन एम्बैंकमेंट, एम्बैंकमेंट के ऊपर रोड बनाई हुई है। फिर उसके बाद नेक्स्ट आपके पास आता है रोड इन कटिंग, एम्बैंकमेंट का मतलब आपने फिल करके, सॉइल फिल करके फिर रोड बनाई है। कटिंग का मतलब वहाँ से सॉइल हटा करके फिर रोड बनाई गई है। तो रोड इन कटिंग है तो ये लाइंस ऊपर से शुरू होंगी, और रोड इन एम्बैंकमेंट तो रोड से ऐसे इस तरीके से ये लाइंस जो हैं वो शो की गई हैं आपको। नेक्स्ट, फिर उसके बाद बात करें तो गार्डन्स और, जो आपके पास, अब भले ही आपको ये चिड़िया नजर आए, कुछ भी नजर आए, लेकिन आर्टिस्ट की नज़र से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्या लगाए हुए हैं, यहाँ पे कुछ पौधे दिखाई दे रहे हैं, गार्डन दिख रहा है ये। फिर उसके बाद मार्शी ग्राउंड, दलदली जगह अगर आपके पास है तो कुछ उसने ऐसे जैसे स्टॉक मार्केट के ग्राफ्स होते हैं वैसा सा कुछ दिख रहा है। फिर उसके बाद जंगल, ये जो छिपकलियाँ दिख रही है आपको, ये छिपकलियाँ नहीं है, ये बड़े बड़े पेड़ हैं, जंगल बनाया गया है यहाँ पर। फिर उसके बाद कल्टीवेटेड रोड, कल्टीवेटेड लैंड आपको दिखाई दे रही है, और ऑर्चर्ड के अंदर ये कैसी सी शेप है, ऑर्चर्ड, बागाने, बगीचे ये बनाए हुए हैं। चलो तो आगे बढ़ते हैं। फेंस ऑफ एनी काइंड, कोई भी प्रकार की फेंसिंग, अगर तारबंदी जो की हुई है वो कांटे वाले जो कंटीले तार होते हैं उनसे की हुई है, यानी कि बार्ब्ड वायर से, तो इस तरीके से कुछ क्रॉस करके बीच में अगर राउंड बनाए हुए हैं तो स्मूथ वायर की फेंसिंग की हुई है। फिर रेल की फेंसिंग अगर आपके पास है तो इस ऐसे जिगजैग लाइन के अंदर हेज फेंसिंग अगर आपकी बनाई हुई है, हेज फेंसिंग कौन सी होती है, ये पहले भी डिस्कस किया था। हेज फेंसिंग कौन सी होती है, घास फूस वाली जो फेंसिंग होती है। चलिए नेक्स्ट, टेलीग्राफ या टेलीफोन लाइन अगर जाती है तो उसके लिए पावर लाइन है तो फिर से डैश लाइन। अब ये डैश डैश वाली लाइन कितनी बार आ गई, अब कैसे पहचाने बच्चा। लेकिन फिर वही एग्जामिनर की भावनाओं को समझना होगा आपको। टेलीपैथी नाम की चीज़ होती है, आँखें बंद करना, तीन बार ओम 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 बोलना, तो फिर एग्जामिनर के माइंड से कनेक्ट हो जाएँगे, आपको समझ में आ जाएगा कि उसने अगर ये डैश वाली लाइन दी हुई है तो उसने क्या पूछना चाह रहा है, वो किसके लिए पूछना चाह रहा है। तो पावर लाइन आ गई आपके पास। फिर उसके बाद वॉल, सॉलिड लाइन, गेट के लिए कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर शो कर रखा है सिंबल। और नेक्स्ट उसके बाद आते हैं वॉल एंड गेट, दोनों एक साथ दिए हुए हों अगर आप जी भर के बस इनको देख लीजिए आराम से, यही है। देख लिया आपने वॉल एंड गेट, अगर नहीं क्लियरली दिख रहा है अभी भी, अब दिख रहा होगा।
टेम्पल, चर्च, मॉस्क, ये तो आराम से पहचान ही जाएंगे। बेंचमार्क की अगर हम बात करें तो बीएम से लिखा हुआ होगा। ओपन वेल अगर है तो ऐसे इस तरीके से डैश से, अगर ऐसे नल लगा हुआ है तो ट्यूबवेल हो जाएगा। फुटपाथ अगर है तो ये ऐसे ऐसे लाइन चलती जा रही है। नेक्स्ट मेटल्ड रोड, दो सॉलिड लाइन, अनमेटल्ड दो डैश वाली लाइन आती है आपके पास यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अनमेटल्ड रोड का ये सिंबल था। एसएससी वालों को Civil Engineering का डायग्राम बना के देना चाहिए, बिल्कुल अगर आपने डिमांड की है तो पक्का मिलेगा आपको, क्योंकि लास्ट ईयर भी था जिसके अंदर ऐसे करके ऐसे हाथ कर दिया तो सिंबल क्या होगा, तो वो वाले क्वेश्चन आए थे। इस ईयर भी एक आधा देखने को मिल सकता है, अब आपने बोला इसलिए ऐसा होगा। अर्दन रोड्स और low cost roads are generally constructed as village road use करते थे जनरली, आजकल तो हर जगह ही मेटल वाली रोड्स जो हैं वो कंस्ट्रक्ट हो गई हैं। The city roads which are meant for through traffic usually on a continuous route are known as arterial streets या आर्टीरियल रोड उनको हम बोलते हैं। Next, MDR stands for major district roads जो हैं वो एमडीआर होती हैं। ODR is other district roads. अभी तो लग रहा है कि बहुत सिंपल सिंपल है, लेकिन एग्जाम में जब यही क्वेश्चन दिया हुआ होगा ना, अब तो लगेगा कि ये भी कोई सवाल होते हैं। एग्जाम में जब आएगा ना तो अदर डिस्ट्रिक्ट रोड भी है, optimum daily return, ordinary double roads, none of these नहीं, कुछ और ऐसा लिखा होगा जो कंफ्यूज कर देगा आपको। So other district road. Next, in which of the following year government of India brought into the effect Motor Vehicles Act? Motor Vehicle Act 1939 के अंदर आया। According to the third development plan, which of the following category of roads is, in, is included in secondary system? मैंने आपको कहा था ना प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, ऐसे पूछ लेता है कि सेकेंडरी के अंदर कौन-कौन से आए। एक चीज के लिए आप हमेशा प्रिपेयर्ड रहिएगा। ऐसा मान लीजिएगा कि आपका जो पेपर बनाया है, आपका पेपर बनाया है आपके परम मित्र, परम प्रिय मित्र ने बनाया, आपके बेस्ट फ्रेंड ने बनाया, तो आपका बेस्ट फ्रेंड आपके लिए कैसा पेपर बनाएगा? एकदम ऐसा तो बना नहीं देगा क्योंकि उसे अथॉरिटी दी गई है, तो ऐसा तो बना नहीं देगा कि जो कोई कर ही ना पाए।
लेकिन जो बना सकता है उसके अंदर ऐसा तो बना सकता है कि आप अच्छे से परेशान हो जाएं। इसीलिए स्टार्टिंग के 20 सवाल जो हैं उनके लिए ऐसा प्रिपेयर्ड रहें। कई बार ऐसा हो जाता है, किसी न किसी सेट में ऐसा हो जाता है, चाहे क्वेश्चन सेम हो लेकिन उन क्वेश्चंस में से वो सारे एकदम कॉम्प्लिकेटेड वाले, एकदम टफ वाले, ऐसे वाले सवाल जिन्हें देख के आपको लगे कि आपने पढ़ा ही नहीं है, अगर वो शुरू में आपको दिखने लग जाए तो मेंटली प्रिपेयर्ड रहिएगा कि एग्जामिनर आपके दिमाग की स्ट्रेंथ जो है, आपका पेशेंस जो है वो चेक करना चाह रहा है इनिशियली, और बाद में वो चेक करेगा आपका नॉलेज क्या है। तो अगर इनिशियली आपका दिमाग या जो आपका पेशेंस लेवल है वही अगर डगमगा गया तो नॉलेज और जो मेहनत कर रखी थी वो भी प्रॉपरली यूज नहीं कर पाएंगे आप। ठीक है, चलिए, तो स्टेट हाईवे और मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जो हमारी हैं वो आती हैं सेकेंडरी में, एक्सप्रेस वे और नेशनल हाईवेज जो आपके हैं वो आ जाते हैं प्राइमरी के अंदर, और टर्शरी के अंदर अदर डिस्ट्रिक्ट रोड या विलेज रोड्स आती हैं। Next, what is the road within a city और town called as? Urban road बोलेंगे उसको, या बहुत ही ज़्यादा बिजी जो अर्बन स्ट्रीट्स होती हैं उन्हें आर्टीरियल रोड्स कह देते हैं। Border Road Organisation for Hilly Region was formed in 1960. According to the Nagpur Plan, Indian roads have been classified into 5 categories. Which of the following category of roads is included in the secondary system according to the, ये तो अभी डिस्कस किया हमने। जेकार कमेटी कब फॉर्म हुई? जेकार कमेटी 1927 में। बेहतरीन। Next, Indian Road Congress IRC was set up in the year. जो भी मेरे प्यारे दोस्त इस वीडियो को पीछे देख रहे होंगे, मतलब उन्हें क्वेश्चन 17, 18, 20 कुछ दिखाई दे रहे होंगे, वो प्लीज लाइव पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि आप पीछे जो वीडियो आपकी चल रही है आप एकदम लाइव देख पाएं। नेक्स्ट, आईआरसी की बात करें तो 1934 के अंदर which of the following transport system is cheapest in construction and maintenance? Construction और मेंटेनेंस के हिसाब से चीपेस्ट इनमें से कौन सा है? पानी वाला। सिर्फ पोर्ट्स, हार्बर यही बनाने हैं, इसके अलावा पानी के अंदर कुछ कंस्ट्रक्शन करने की जरूरत तो है नहीं। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन Highway Engineering का है, लेकिन Highway Engineering इतनी ज्यादा लग नहीं रही है इसके अंदर। In a district where the rainfall is heavy, major district road of water-bound macadam pavement 3.8 meter wide is to be constructed. What should be the height of the crown with respect to edges? If rate is 1 in 33, वन इन थर्टी थ्री का मतलब हो गया कि अगर आप वन यूनिट वर्टिकल जाएंगे तो थर्टी थ्री हॉरिजॉन्टल जाना पड़ेगा। तो अगर एच वर्टिकल जाएंगे तो कितना हॉरिजॉन्टल जाना पड़ेगा। अब आपको ये दिया हुआ है पूरा थ्री पॉइंट एट मीटर वाइड है, ये पूरा थ्री पॉइंट एट मीटर वाइड है। इसके हाफ की अगर हम बात करें तो ये हाफ पोर्शन जो है ये थ्री पॉइंट एट का हाफ हो जाएगा, वन पॉइंट नाइन मीटर हो जाएगा। तो आप सिंपली ऐसे बोल सकते हैं, दोनों सिमिलर ट्रायंगल से देख लीजिए चाहें तो, h upon one point nine equals to one by thirty three, H की वैल्यू बता दीजिए। Zero point zero five seven five seven उत्तर हो जाएगा हमारा option B. Next, the Central Road Research Institute C R R I was proposed by Jayakar Committee, who constructed one of the first and oldest road and is considered to be a pioneer in the field of road construction. Romans ने कंस्ट्रक्ट किया था। The main object of preliminary survey is, the main object of preliminary survey क्या होता है? Necessary physical information, details, topography, drainage, ये सब पता करना। Estimate the cost of alternate alignment, to finalize the best alignment, all of these. अब जिन दोस्तों को समय की चिंता सताती है, आप ये देख लीजिए, चालीस सवाल कर लिए इतनी सी देर में और टॉपिक भी समझा हमने। अगला टॉपिक आता है geometric design of highways. Geometric design of highways शुरू करने से पहले एक दो लंबी सी सांस लें, तीस सेकंड के लिए अपनी आंखें बंद कर लें और एकदम फोकस कर लीजिएगा इस प्रकार से कि अगले पंद्रह मिनट बाद आपका एग्जाम है और इस पंद्रह मिनट में आपको वो सारी चीज़ें बताई जाएंगी जो एग्जाम के अंदर एज इट इज़ पूछी जाएंगी। ठीक है, तो अपने अंदर के इंजीनियर को जगाएं, अपनी शक्तियों को पहचानें कि आप केपेबल हैं उन चीज़ों को करने के जिनके बारे में आम इंसान सोच भी नहीं सकता। आप उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं जो आम इंसान को पता भी नहीं है कि वो उनकी प्रॉब्लम्स हैं, सॉल्यूशन करना दूर की बात।
चलिए शुरू करते हैं। Geometric design of highway. Geometric design of highway के अंदर हमें उन सारे फीचर्स के बारे में बात करनी है जो भी आप रोड के अंदर डिजाइन करते हैं। जब भी आप किसी रोड को अगर आप देखेंगे तो रोड के ऊपर अगर आप चल रहे हैं, रोड जो है उसकी विड्थ कितनी होनी चाहिए, रोड का सेंटर पोर्शन साइड्स के रिस्पेक्ट में कितना उठा देना चाहिए, कितना आपको रोड का स्लोप प्रोवाइड करना है, ताकि पानी भी ऑब्वियसली रोड के किनारे किनारे जो ड्रेन्स होती हैं, जब बारिश आएगी तो बारिश का पानी जाएगा कहां पर, आपकी रोड कुछ इस प्रकार से है तो बारिश का पानी इधर चला जाएगा साइड में, लेकिन साइड में कहां जाए, तो साइड में रोड के पैरेलल पैरेलल ड्रेन्स बनाएंगे हम, तो रोड का लेंथ की डायरेक्शन में भी स्लोप हमें प्रोवाइड करना होगा, इसके बारे में बात करेंगे। साइड डिस्टेंसेस की बात करेंगे कि हर वक्त रोड के ऊपर कितना डिस्टेंस आपको दिखाई दे, कि अगर कोई व्हीकल रोकना हो तो रोक पाए, कितना डिस्टेंस आपको हर वक्त सामने दिखता रहे जिससे कि अगर किसी व्हीकल को ओवरटेक करना हो तो आप ओवरटेक कर पाए। तो ये सारे डिस्टेंसेस की भी बात करेंगे हम यहाँ पर। सो हाईवे के अलाइनमेंट, चाहे वो हॉरिजॉन्टल हो चाहे वो वर्टिकल हो, और उनके क्रॉस सेक्शन एलिमेंट्स जो हैं इनकी हम बात करेंगे। साइड डिस्टेंस एलिमेंट्स की हम बात करेंगे। काम की चीजों के ऊपर चलेंगे फटाफट से, कौन कौन से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछते हैं उनको मैं हाईलाइट करता चलूंगा। नेशनल हाईवे अलग अलग स्टेट्स को ज्वाइन करते हैं। एक्सप्रेस वे की अगर हम बात करें तो इनकी स्पीड 120 किलोमीटर पर आवर तक होती है। स्टेट हाईवे की बात करें तो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स को ज्वाइन करते हैं या स्टेट के जो मेन मेन रीजन है उनको कनेक्ट करते हैं। Major district roads area of population या मेजर डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो रोड्स, अ, एरियाज हैं उनको कनेक्ट कर रही है। अदर डिस्ट्रिक्ट रोड जो join rural area to any market place, और फिर आती है विलेज रोड, अलग अलग विलेजेस को जो कनेक्ट कर रही हैं। So factors affecting geometric design पढ़ रहे हैं, जिसमें सबसे पहला आया type of roads. Urban roads के अंदर अब अर्बन एरिया से गुजरता हुआ एक्सप्रेस वे हो सकता है, वहां की आर्टीरियल रोड्स या स्ट्रीट जो बिजी स्ट्रीट्स होती हैं शहर की वो हो सकती हैं। सब आर्टीरियल, आर्टीरियल तक पहुंचने वाली जो गलियां या रोड्स होंगी। Collector roads, local streets. Type of vehicle की अगर हम बात करें तो जिस व्हीकल को हम डिजाइन करते हैं, जिस व्हीकल को समझ करके रोड को डिजाइन किया जा रहा है उसको डिजाइन व्हीकल हम बोल देते हैं। Width of non transport vehicle 2.5, transport vehicle 2.7 होता है। Height of double decker bus 4.7। अभी जो एक क्वेश्चन हमने किया था ट्रैक्टर ट्रॉली वाला कि ट्रैक्टर ट्रेलर कॉम्बिनेशन जो है उसकी लेंथ कितनी होती है, ये लास्ट ईयर क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, 18 मीटर इसकी लेंथ होती है। तो एक बार इस टेबल को भी गो थ्रू कर लेना है। जैसे डबल डेकर बस की अगर हम बात करें तो इसकी height 4.75 metre. Motor vehicle other than transport not having not more than 2 XL 9.5 meter. Generally जो हमारी SUVs, compact SUVs, C SUVs जिनको बोल देते हैं, जो एक तो प्रॉपर एसयूवी हो जाती हैं, एसयूवी से छोटे वाले मिनी एसयूवीज जो होती हैं, जो कॉम्पैक्ट एसयूवी जिनको बोल देते हैं, 4 मीटर से कम की होती हैं, 4 मीटर से बड़ी वाली जो है वो एसयूवी कैटेगरी के अंदर आ जाती हैं। टैक्सीज का भी इनके अंदर डिफरेंस होता है, तो आपने सुना ही होगा मार्केट के अंदर कि अगर आप कार खरीदने जा रहे हैं तो कार खरीदते वक्त 4 मीटर से कम की लेंगे और 4 से अगर ज़्यादा की लेंगे तो उसके अंदर 3-4 लाख रुपए का डिफरेंस आ जाता है फॉर सेम फीचर्स।
चलिए नेक्स्ट टोपोग्राफी की बात करते हैं। तो टोपोग्राफी के अंदर आपको ये पता होना चाहिए कि अगर स्लोप, क्रॉस स्लोप जगह का 0 से 10 है तो आप उसको बोल देते हैं प्लेन रीजन है ये। फिर 10 से 25 है तो उसको रोलिंग बोलेंगे। माउंटेनियस किसी रीजन को तब बोलेंगे जब वहां का स्लोप 25 से लेकर के 60% है और उससे भी ज्यादा अगर है तो उसे स्टीप बोलेंगे। अब ये शब्द थ्रू आउट Highway Engineering चलता रहेगा कि रोलिंग है, प्लेन है, माउंटेनियस टेरेन है, तो टेरेन कैसा है, किस जगह में आप उस हाईवे को कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। जैसे आप अगर कार खरीदने जाते हैं तो कार खरीदने से पहले जो वहां पर डीलर होता है या फिर जो भी रिलेशनशिप मैनेजर होता है वो आपसे पूछता है कि सर आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, तो आप बताते हैं कि जी मुझे तो सिटी में चलानी है, या आप बताते हैं कि मुझे ऑफ रोडिंग का शौक है, या फिर मैं ट्रैकिंग जो हिल्स वगैरह हैं वहां पर जाता रहता हूँ। तो ऐसा कुछ अगर है तो फिर वो आपको बोलेंगे कि अगर आपको माउंटेनियस टेरेन के अंदर ज़्यादा चलानी होती है तो फिर आप एसयूवी सेगमेंट की तरफ जाएं, ज़्यादा पावरफुल की तरफ जाएं। अगर प्लेन के अंदर चलानी होती है तो फिर वो आपको नॉर्मल कार जो है, सेडान जो है वो सजेस्ट कर देते हैं। तो 0 to 10% plain, 10 to 25 rolling, 25 से 60 माउंटेनियस, ग्रेटर देन 60 तो स्टीप। ये शब्द टेरेन शब्द आपको वैसे भी दिखाई देगा, मोटर वर्ल्ड की दुनिया में आपको ये दिखेगा कि रफ टेरेन के अंदर ये गाड़ी बहुत सक्सेसफुल है। तो एज अ Civil Engineer हमें पता होना चाहिए कि टेरेन का मतलब हम बात किसकी कर रहे हैं, 0 टू 10 प्लेन, फिर उसके बाद रोलिंग, माउंटेनियस और स्टीप। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, ट्रैफिक कैपेसिटी की अगर हम बात करें तो पैसेंजर कार यूनिट्स के टर्म्स में ट्रैफिक जो है उसको हम काउंट करते हैं। सबको एक सिंगल यूनिट की टर्म्स में लेकर के आए। अगर आप रोड के ऊपर गए, आपको बोला गया कि ट्रैफिक काउंट करके बताओ, तो आप क्या बताएंगे कि एक साइकिल आई, फिर एक कार आ गई, एक ट्रक आ गया, फिर इस तरीके से बता पाना मुश्किल हो जाता है कि अलग-अलग सेग्रीगेट करके। इसीलिए हमने कन्वर्ट कर दिया सबको। जैसे कि अगर आपको कोई पैडल साइकिल, मोटरसाइकिल या स्कूटर दिखा तो उसे बोलेंगे कि half passenger car unit, unit का नाम रख दिया हमने पैसेंजर कार यूनिट पीसीयू, तो हाफ पीसीयू के बराबर कंसीडर करेंगे। अगर कोई कार दिखाई दी, वैन दिखाई दी, ऑटो रिक्शा दिखाई दिया तो उसे 1 पैसेंजर कार यूनिट के बराबर मानेंगे। साइकिल रिक्शा है तो उसे 1.5 के बराबर, अगर ट्रक या बस है तो उसे 3 के बराबर, बैलगाड़ी अगर है तो उसे 6 के बराबर। बैलगाड़ी इतनी बड़ी थोड़ी ना होती है कि उसे 6 कार के बराबर कंसीडर कर लिया। इसलिए कंसीडर किया कि कितना कंजेशन ये सब क्रिएट कर देते हैं रोड के ऊपर, जब ये चलेंगे तो कितना कंजेशन क्रिएट कर देते हैं, कितना वहां पर रोक देते हैं ट्रैफिक को। तो इसीलिए इनके लिए पीसीयू की वैल्यू ज्यादा है। सो पैसेंजर कार यूनिट जो है वो हमने कंपैरेटिव टर्म बनाई है जिससे कि हम व्हीकल्स को काउंट कर पाए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि आप जब ज्योमेट्रिक डिजाइन करते हैं हाईवे का तो उस वक्त किस वॉल्यूम के लिए डिजाइन करते हैं। आपने पूरे साल का डेटा उठाया, पूरे साल में सबसे ज्यादा से ज्यादा ट्रैफिक कब था और कितना था, वो आपने सारे डेटा आपने ले लिया। उस डेटा में अब जो 30वें नंबर का, थर्टीएथ नंबर की रैंक का जो ट्रैफिक होगा उसके लिए आप डिजाइन करते हैं। आप सबसे ज्यादा हैवी ट्रैफिक के लिए नहीं डिजाइन करते हैं, क्योंकि अगर हाईवे डिजाइन कर रहे हैं आप तो आपने हर घंटे का वो एक साल में से वो 30 घंटे उठाए जब सबसे ज्यादा ट्रैफिक था, number of vehicles in that particular hour सबसे ज्यादा थे, तो वो टॉप 30 आवर्स निकाले आपने और उन 30वें घंटे में से जो 30वें रैंक का था उसके अकॉर्डिंग आप डिजाइन करेंगे। तो इसे बोलते हैं थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम। एक साल का पर आवर का डेटा हमने लिया, टॉप 30 आवर्स में से थर्टीएथ नंबर का जो था उसके अकॉर्डिंग हम हाईवे को डिजाइन करेंगे। अब ऐसा क्यों किया हमने, क्योंकि अगर पहले के अकॉर्डिंग कर लेंगे तो उतना ट्रैफिक तो साल में एक बार ही तो आया था, अगर दूसरे के लिए करेंगे तो उतना ट्रैफिक साल में सिर्फ दो, दो बार ही तो आया या उससे ज्यादा ही तो आया। तो अगर 30वें नंबर के लिए हम डिजाइन कर रहे हैं, अगर हम थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम के लिए डिजाइन कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि एक साल में ऐसे 29 आवर्स ही तो ऐसे होंगे जब ट्रैफिक जैम लगेगा, क्योंकि हमने 30वें के अकॉर्डिंग डिजाइन किया। तो एक साल में ऐसे 29 घंटे ही तो होंगे, तो क्या फर्क पड़ रहा है, 29 घंटे सह लेंगे थोड़ा। तो 365 डेज में से 29 आवर्स कितनी बड़ी बात है, 29 आवर्स आउट ऑफ 365 इंटू 24 आवर्स, तो ये आता है 0.33%। तो कंजेशन की प्रोबेबिलिटी जो है हमारी वो 0.33% है। अगर ऑब्जेक्टिव में पूछे तो 0.33% या 0.0033 है। नेक्स्ट, तो इसे बोलते हैं थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम, जो कि 8 से दस, दस परसेंट होता है एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक का। नेक्स्ट, डिजाइन स्पीड की अगर हम बात करें तो ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे ये पूछ सकता है कि एक्सप्रेस वे जो होते हैं उनकी design speed 120 kilometre per hour, national highway state highway जो है इनकी 100। रूलिंग का मतलब डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से मैक्सिमम से मैक्सिमम कितना हो सकता है, रूलिंग का मतलब कि डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से मैक्सिमम सेफ कितना हो सकता है। मिनिमम स्पीड का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि आप अगर आप, अगर आप किसी एक्सप्रेस वे पे हैं तो मिनिमम 100 तो ड्राइव ही करें। ये हमारे लिए डिजाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से है कि आपको रूलिंग स्पीड 120 के अकॉर्डिंग डिजाइन करना, और अगर कोई व्हीकल कम से कम 100 किलोमीटर पर आवर पे चल रहा है तो उसकी सेफ्टी इंश्योर्ड रहे, इतना तो आपको करना ही करना है। सो 80 किलोमीटर पर आवर, 100 और यहाँ पर 120 और 100, ये वैल्यूज याद रखनी है, ऑब्जेक्टिव में पूछी गई हैं। नेक्स्ट बात करें तो फ्रिक्शन, अगर आपका व्हील एक बार एक रोटेशन लेता है तो 2 पाई आर या पाई डी डिस्टेंस वो ट्रेवल करता है, लेकिन अगर एक रोटेशन लेने पर पाई डी डिस्टेंस से कम ही डिस्टेंस ट्रेवल करे तो उसे बोलते हैं स्लिप कर जाना। एक रोटेशन लेने पर अगर पाई डी डिस्टेंस से ज्यादा ट्रेवल कर जाता है तो उसे बोलते हैं स्किड करना। जैसे कीचड़ में अगर आपकी बाइक फंस गई है तो अब आपकी बाइक स्लिप कर रही है, वहीं पर घूम रहा है व्हील, और अगर आपने रोड के ऊपर चल रहे थे और ब्रेक्स अप्लाई कर दिए, अब व्हील का रोटेशन रुक गया है लेकिन फिर भी लॉन्गिट्यूडिनल मूवमेंट चल रहा है, टायर घिसता जा रहा है आपका, तो अब आप बोलते हैं स्किडिंग हो रही है। कई बार आपने एकदम ब्रेक लगाए रोड पर और गिर गए, अगर आप चोट लगी तो घर वाले पूछते हैं क्या हुआ, तो आप बोल देते हैं कि बाइक स्लिप हो गई थी। तो बाइक एक्चुअल में स्लिप नहीं हुई थी, बाइक स्किड हुई थी, और स्किड होने के कारण व्हील का मूवमेंट तो रुक गया, इनर्शिया होने के कारण आपकी जो बाइक थी वो मोशन में ही थी और आप उसको प्रॉपर डायरेक्शन नहीं दे पाए, कंट्रोल नहीं कर पाए, जिसके कारण आप अनकंट्रोल्ड होकर के गिर गए। ठीक है, तो स्किड होती है बाइक उस वक्त। आजकल इसी को बचाने के लिए एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम या एबीएस जो है वो अब बाइक्स और कार्स के अंदर आने शुरू हो गए। सरफेस कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर हम बात करें, हाँ, डिजाइन स्पीड के अंदर एक और term 98th percentile speed. 98th percentile speed geometric design के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो 98th परसेंटाइल स्पीड के अकॉर्डिंग हम डिजाइन करते हैं। 98th परसेंटाइल स्पीड वो स्पीड है जिस स्पीड पर या जिससे नीचे 98% ऑफ द व्हीकल्स मूव कर रहे हैं, हम उसके लिए डिजाइन कर देते हैं। कुछ डेफिनेशंस आती हैं ट्रैफिक इंजीनियरिंग में आएगी, इसको वहां पे पढ़ेंगे हम फिर से एक बार कि एक आपके पास थी 98 परसेंटाइल स्पीड। 98 परसेंटाइल स्पीड का इस्तेमाल किया जाता है हाईवे के ज्योमेट्रिक डिजाइन के लिए, हाईवे के ज्योमेट्रिक डिजाइन के लिए इसे कंसीडर किया जाता है। फिर अगर रोड सेफ्टी पे हम बात करें तो एटी फिफ्थ परसेंटाइल स्पीड हम बताते हैं। एटी फिफ्थ परसेंटाइल स्पीड वो स्पीड है जिस स्पीड पर या जिससे नीचे 85% ऑफ द व्हीकल मूव कर रहे हैं। तो अगर हमें बताना होगा कि कौन तेज चला रहा है, कौन तेज चला रहा है, तो आप ये बोलेंगे कि वो स्पीड जिस पर या जिससे नीचे 85% ऑफ द व्हीकल्स मूव कर रहे हैं ना, उससे तेज जो चलाएगा उसे बोलेंगे कि वो फास्ट मूविंग व्हीकल है, उसकी सेफ वो मतलब सेफ्टी लिमिट्स के बाहर जा रहा है। फिर अगर हम बात करेंगे fifteenth percentile speed, fifteenth percentile speed वो स्पीड है जिस स्पीड पर या जिससे नीचे 15% ऑफ व्हीकल्स मूव कर रहे हैं, मतलब ये स्पीड बहुत कम होगी। अब ये स्पीड जो कम होगी यही रिस्पॉन्सिबल होगी जो ट्रैफिक जैम लगवाते हैं या जो क्या करवाते हैं, कंजेशन करवाते हैं। तो कंजेशन के लिए हमें क्या देखना होगा, मिनिमम स्पीड को देखना होगा कि इस मिनिमम स्पीड वाले व्हीकल्स का क्या करें। और सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो मैक्सिमम स्पीड वाले को हमें देखना होगा। तो पूरा जो रोड सर्वे किया जाता है उस सर्वे के अकॉर्डिंग हम ये बताते हैं कि मैक्सिमम डिजाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से सेफ से सेफ कितनी है, इतनी है। फिर आप एक सेफ स्पीड लिमिट जो है वो बता देते हैं एटी फिफ्थ परसेंटाइल स्पीड की, इससे ऊपर आप ना ड्राइव करें। फिफ्टींथ परसेंटाइल स्पीड को क्यों यूज करते हैं, कंजेशन को अवॉइड करवाने के लिए। इसीलिए सर्विस लेन्स जो है वो प्रोवाइड कर देते हैं, या ऐसे लोग जो बहुत धीरे चल रहे हैं, क्यों, क्योंकि उन्हें हो सकता है उस रोड से बाहर निकलना हो, लेफ्ट टर्न लेना हो, कहीं जाना हो, या उनके आसपास के एरियाज में उन्हें डाइवर्ट होना हो, तो उस केस में उन्हें सर्विस लेन के ऊपर चलाया जा सकता है। या फिर जैसे आप देखते होंगे जितने भी एक्सप्रेस वेज होते हैं या फिर जो ऐसे हाईवेज होते हैं जिनकी स्पीड बहुत, मतलब जिनके ऊपर ट्रैफिक जो है बहुत रैपिडली चल रहा है, तो उस केस में उनके ऊपर बाइक्स जो है वो अलाउड नहीं होती हैं, बैलगाड़ियां अलाउड नहीं होती हैं, तो उनके लिए साइड में सर्विस रोड जो हैं वो बनाई जाती हैं, तो उनके ऊपर वो ड्राइव कर सकते हैं। इससे हमने क्या कर दिया, वो जो स्लो मूविंग व्हीकल थे उनको हमने अवॉइड कर दिया उस मेन कैरिज वे के ऊपर आने से, जिससे कि वहां पर कंजेशन क्रिएट ना हो। तो आपको ये याद रखना है 98 परसेंटाइल स्पीड ज्योमेट्रिक डिजाइन में इस्तेमाल होती है, एटी फिफ्थ वाली सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से, फिफ्टींथ वाली कंजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से होती है। ये एग्जाम्स में पूछे जाते हैं।
चलिए नेक्स्ट, फ्रिक्शन की अगर हम बात करें तो लेंथ के डायरेक्शन में आप सीधे सीधे चले जा रहे थे तो लॉन्गिट्यूडिनल फ्रिक्शन लगता है 0.35 से 0.4, और अगर टर्न पे जा रहे थे तो 0.15 लगता है। अनइवननेस इंडेक्स जो पता किया जाता है वो बम्प इंटीग्रेटर से पता किया जाता है। जो बम्प्स होते हैं रोड के ऊपर, जो रोड का कितना अनइवननेस है, ये किससे पता करेंगे? अनइवननेस इंडेक्स से पता करते हैं। तो गुड सरफेस अगर होगा तो उसके अंदर 1500 mm पर किलोमीटर से कम होगा unevenness index, satisfactory up to 2500, और अगर 3200 से ज्यादा है तो अनसेटिस्फैक्ट्री ये होगा। ट्रैफिक की अगर हम बात करें टनेज के अकॉर्डिंग, अब तक तो ऐसा इससे रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं आए हुए हैं, फिर भी एक बार जाते जाते इस पे नजर मार लीजिएगा। वेरी हेवी रोड जो हैं ग्रेटर देन 600, हैवी रोड जो हैं 251 से 600, मीडियम 70 टू 250 और लाइट लेस देन 70। ट्रैफिक वॉल्यूम और टनेज के अकॉर्डिंग ये चीजें हैं। ज्योमेट्रिक डिजाइन एलिमेंट्स के अंदर क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट, साइड डिस्टेंस वाले, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल इंटरसेक्शन एलिमेंट्स, जल्दी जल्दी एक एक करके सारे देखते हैं। कैरिज वे किसको बोलते हैं? कैरिज वे जो भी हमें रोड के ऊपर जो लेंथ जिसके ऊपर हमारे व्हीकल्स चलते हैं उसको कैरिज वे बोलते हैं। जैसे ये कैरिज वे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, एक लेन इसमें ये, एक लेन इसमें ये। अब ऑब्वियसली ड्यूअल कैरिज वे नहीं है ये, सिर्फ एक ही आपको यहाँ पर पेवमेंट का सरफेस दिखाई दे रहा है। तो इस तरफ से लोग जाएंगे, इस तरफ से लोग आएंगे। तो ये आपका कैसा कैरिज वे है? टू लेन का, टू वे का कैरिज वे हो गया। इसकी अगर हम बात करेंगे तो ये भी ऐसा ही नजर आ रहा है आपको यहाँ पे। इसमें देखेंगे अगर आप, अगर आप तो आपको एक लेन, दूसरी लेन, तीसरी और चौथी, चार लेन टोटल दिखाई दे रही है। कई बार रोड पर जाते जाते हमें नहीं पता लगता है, शुरू शुरू में जब Civil Engineering जस्ट पढ़नी शुरू किया, किसी रोड पे जा रहे हैं और हमसे कोई पूछ लेता है बताओ ये कितनी लेन का हाईवे है, तो दिमाग में कंफ्यूजन सी आ जाती है कि यार इसे दो लेन वाला ही बोलेंगे या दूसरी तरफ वाली भी काउंट करनी है, तो दूसरी तरफ वाली भी काउंट करनी है। तो एक, दो, तीन, चार, जिस तरफ आप जा रहे हैं उस तरफ जितनी लेन्स हैं मल्टीप्लाई बाय टू कर दीजिए तो दूसरी तरफ भी उतनी लेन्स होंगी। तो ये फोर लेन का हाईवे है, फोर लेन का हाईवे है, बीच में मीडियन या ट्रैफिक सेपरेटर भी आपने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। ये वाली पेवमेंट और ये वाली पेवमेंट एक दूसरे के ग्रेड से भी अलग-अलग हो सकती हैं, अलग-अलग हाइट पे हो सकती हैं, for the convenience of night driving. रात को इन व्हीकल्स की लाइट जो है इन व्हीकल्स पे ना पड़े, आंखों में ना पड़े, ग्लेयर ना पड़े, जिससे कि वो आराम से कंफर्टेबली ड्राइव कर सकते हैं। फिर उसके बाद कुछ और बातें करते हैं। ये फोर लेन डिवाइडेड कैरिज वे या फिर ड्यूअल कैरिज वे है, एक कैरिज वे जाने वाला दूसरा आने वाला यहाँ पर, और चार लेन्स इसके अंदर प्रेजेंट है। बीच में यहाँ पर मीडियन या ट्रैफिक सेपरेटर है, यहाँ पर शोल्डर्स प्रोवाइड किए गए हैं, इस तरफ भी इस तरफ भी शोल्डर्स पक्के भी हो सकते हैं या फिर जो आपके नॉन पेवमेंट वाला पोर्शन जो है वो भी यहाँ पर हो सकता है। गार्ड रेल्स प्रोवाइड कर दी जाती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। हमें लगता है कि रोड के ऊपर गार्ड रेल का क्या काम है, बट आप इमेजिन कर लीजिए कि आप 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहे हैं और सडनली कोई डॉग आगे आ गया, एकदम से आसपास के एरिया से आ सकता है ना, कोई और जानवर या कोई पशु जो है वो आ गए अगर एकदम से रोड के ऊपर, तो बहुत ही ज़्यादा वो उनकी लाइफ जो है वो ऑब्वियसली वो बेचारे जानवर जो होते हैं उनकी तो डेथ तय ही हो जाती है जब इतनी स्पीड से कोई व्हीकल आके उनको टकराएगा। और फिर जो रोड का यूज़र है, जो कार ओनर है, कार को ड्राइव कर रहा है, वो उनके ऊपर भी वो ऑब्वियसली एक सेफ्टी का थ्रेट बन जाता है। तो इसीलिए गार्ड रेल्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। Then आपके पास यहाँ पर कर्व्स, जो रेज्ड पोर्शन होता है रोड का, उसे कर्व बोलते हैं। ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। कर्व ये रेज्ड जो पोर्शन, उठा हुआ पोर्शन, पेवमेंट से थोड़ा सा ऊपर अलग जो पोर्शन होता है ये होता है। अब ये क्यों प्रोवाइड करते हैं, ये ना प्रोवाइड करें तो क्या हो जाएगा, ये प्रोवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। सारे लोग जो हैं वो आप जितने सभ्य नहीं होते हैं रोड के ऊपर चलने वाले, कई बार ऐसे होते हैं कि हाँ यहाँ से यहाँ जाना है तो डायरेक्ट यहाँ पे आ जाते हैं, क्या दिक्कत है, क्यों टर्न लेना बार बार, क्यों ऐसे खुद परेशान होना, एकदम कंफर्टेबली चले गाड़ी सीधी सीधी। तो कर्व जो है वो अलग अलग सिचुएशन के अंदर रोड को डिवाइड करने के लिए बाकी जो सेक्शंस हैं रोड के उनसे तो कर्व प्रोवाइड कर दिया जाता है या कर्व स्टोन्स प्रोवाइड कर देते हैं। अब आप ये देख लीजिए, यहाँ से सीधा आएगा इंसान इस तरफ। टनेज मतलब वेट के अकॉर्डिंग। कैरिज वे की अगर हम बात करें तो ऑब्जेक्टिव में सारे पॉइंट्स पूछे गए हैं। सिंगल लेन की विड्थ कितनी होती है, 3.75, ड्यूअल लेन अगर है तो 7 मीटर, अगर हर लेन की आपसे पूछे तो 3.5 मीटर पर लेन कंसीडर करना है। ड्यूअल लेन जिसके अंदर रेज्ड कर्व है तो 7.5 मीटर, कर्व अगर नहीं प्रेजेंट है तो 7 मीटर, मल्टी लेन 3.5 पर लेन। ये सारे के सारे अपने आप में एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। इंटरमीडिएट लेन 5.5 मीटर। नेक्स्ट शोल्डर्स की अगर हम बात करें तो साइड में जो रोड का वो पोर्शन जहां पे अगर आपको रोड व्हीकल को रोकना है तो आप यहां पर पार्क कर सकते हैं, रोक सकते हैं इमरजेंसी सिचुएशंस के अंदर। डिजायरेबल विड्थ है इसकी 4.5 मीटर और कम से कम 2.5 मीटर होनी चाहिए टू लेन रूरल हाईवे के ऊपर। कर्व्स की अगर हम बात करें तो boundary between pavement and shoulder के बीच में भी हो सकता है कर्व प्रोवाइड किया हुआ, या फुटपाथ के साथ या मीडियन के साथ प्रोवाइडेड होता है। मीडियन की अगर हम बात करें तो मीडियन को ट्रैफिक सेपरेटर भी बोलते हैं, ट्रैफिक सेपरेटर हो गया। मीडियम जो मीडियन है उसकी डिजायरेबल विड्थ है 5 मीटर, लेकिन अगर इतना स्पेस अवेलेबल नहीं है आपके पास, जैसे दिल्ली के अंदर अगर आपके आके आप देखेंगे तो अगर 5-5 मीटर के आपने मीडियन ही प्रोवाइड कर दिए तो रोड मतलब विड्थ बचेगी नहीं, ट्रैफिक इतना ज़्यादा है।
हाँ ठीक है, पाँच मीटर। तो वो डिपेंड करता है कि जहाँ पर स्पेस अवेलेबल है वहाँ तो प्रोवाइड करेंगे, जहाँ स्पेस अवेलेबल ही नहीं है तो फिर वहाँ पर ट्रैफिक को सेपरेट करने के लिए हम और प्रोविजंस यूज कर सकते हैं। तो जरूरी नहीं है मीडियन की विड्थ इतनी ही हो। फिर if lane width is restricted तो तीन मीटर कंसीडर करेंगे। Width of median for bridges, bridge के ऊपर 1.2 से 1.5 metre. Transition in median should be 1 in 20 से लेकर के 1 इन 15 तक होना चाहिए जब भी मीडियन का ट्रांजिशन हो रहा है। कई बार ऐसा हो जाता है कि हाईवे पे अगर आप चल रहे हैं तो हाईवे पे चलते चलते एकदम से मीडियन जो है उसकी विड्थ कम या ज़्यादा हो गई, तो कम हो गई तो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कम से एकदम ज़्यादा हो गई तो प्रॉब्लम हो जाएगी। आप जैसे इमेजिन कर लीजिए ना कि अगर आप किसी रोड के ऊपर जा रहे थे, अब रोड पर जाते जाते पेवमेंट जो मीडियन थी आपकी, मीडियन की विड्थ कुछ इस प्रकार से हुई, साइड में आप चल रहे थे यहाँ पर, तो आप अगर ऐसे जा रहे थे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इमेजिन करिए इस तरफ से अगर आप आ रहे थे और आप यहाँ ड्राइव कर रहे थे, आपको इधर तो मीडियन की विड्थ कम दिख रही थी, एकदम से ज्यादा हो गई। तो ये जो मीडियन का ट्रांजिशन है ये भी इंपॉर्टेंट होता है कि कहीं पर अगर कम ज्यादा करना है तो उसको किस तरीके से मीडियन का ट्रांजिशन जो है वो किया जाना चाहिए ताकि इधर से आने वाले व्हीकल को भी सफिशिएंट वार्निंग या टाइम जो है वो उनको मिल पाए। So transition in median should be one in twenty से लेकर के 1 इन 15 तक हो सकता है। फिर उसके बाद रोड मार्जिन्स आ जाती हैं। रोड मार्जिन्स आपकी ये डिपिक्ट करती है कि अलग-अलग रोड के बियॉन्ड जो एक्टिविटीज हो रही हैं वो कहां तक होंगी। रोड का राइट ऑफ वे जिसके अंदर आपका आ जाता है कैरिज वे आ जाएगा, फिर उसके बाद शोल्डर्स आ जाएंगे। कैरिज वे प्लस शोल्डर तक की जो विड्थ होती है इसे बोलते हैं फॉर्मेशन विड्थ। फिर उसके बाद आपके यहाँ पर ये साइड वेज में साइड स्लोप्स आ गई, बर्म्स आ गई। फिर यहाँ पर ड्रेन होती है। ड्रेन क्यों? क्योंकि जब बारिश का पानी आएगा तो बारिश का पानी इसके ऊपर आकर के गिरेगा, यहाँ से कैम्बर के कारण इधर आ जाएगा। अब यहाँ आके कहाँ जाएगा, आसपास के एरिया को तो डुबोएगा नहीं, तो उस पानी को हमें कहीं ना कहीं तो लेके जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर लॉन्गिट्यूडिनल ड्रेन्स प्रोवाइड की जाती हैं। अब ये लॉन्गिट्यूडिनल ड्रेन्स जो होती हैं, कई बार क्या होता है रोड के सरफेस से ऊपर नजर आ रही होती है। अब जो सिविल इंजीनियर है उसे पता है कि भाई ये रोड के सरफेस के ऊपर नजर तो आ रही है लेकिन एक्चुअल में गहरी भी तो है। तो साइड में ड्रेन्स जो होती हैं, अगर आप रोड के साइड में देखेंगे तो ड्रेन्स के वहां पर जो इनलेट्स बने हुए होते हैं जिनसे कि पानी जो आएगा वो उस ड्रेन के अंदर चला जाएगा, वहां पर चला जाएगा। लेकिन अगर कोई यूट्यूबर जाएगा जिसे बस बोलना है, एक माइक है, एक कैमरा है और इंटरनेट दे दिया है फ्री में, तो फिर वो क्या करेगा कि देखो सिविल इंजीनियर्स ने क्या किया है, रोड के सरफेस से ड्रेन ऊंची बना रखी है। तो भाई वो नीचे गहरी भी है, उसके अंदर भी जाएगा, पूरी भरी हुई नहीं जाएगी वो, कुछ ना कुछ उसके अंदर हमने मार्जिन ऊपर भी रखा हुआ है खाली का, फ्यूचर का भी सोच के रखा हुआ है कि कल को उसके पेवमेंट के ऊपर और लेयर्स अगर आ गई तो फिर उसको कैसे मैनेज करेंगे।
ठीक है, तो आधी अधूरी जानकारी जो है वो खतरनाक होती है। तो मेरा मतलब यहाँ पर यही था सिर्फ कि जो रोड के ऊपर पानी आता है वो पानी ऐसा नहीं है कि रोड के ऊपर ऊपर ही बहता चला जाएगा। जैसे ही अगर आप रोड को थोड़ा सा थ्री डी में इमेजिन करके देखेंगे तो रोड कुछ इस प्रकार से होगी, कुछ इस प्रकार से इंक्लाइंड होगी, इतनी भी नहीं होगी, ये सिर्फ दिखाने के लिए है। और इसका पोर्शन, सेंट्रल पोर्शन भी कुछ इस प्रकार से ऐसे उठा हुआ होगा। तब ये सेंट्रल पोर्शन अगर उठा होगा तो बारिश का पानी ऐसे आएगा और साइडवेज डायरेक्शन में चलता चला जाएगा। साइड में जाकर के साइड साइड में हमने ये ड्रेन प्रोवाइड कर रखी है, जिससे कि इसी डायरेक्शन में ये जो स्लोप दिया हुआ है इसमें ये पानी बहता हुआ चला जाएगा। और जहां पे भी हमें इसे डिस्पोज ऑफ करना है वाटर को, चाहे आपने इसको डिजाइन कर रखा है सीवर के साथ चाहे किसी के साथ भी, तो वो कर सकते हैं। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। सो राइट ऑफ वे की अगर हम बात करें, ये सारी चीज़ें जाननी जरूरी क्यों है, ये धीरे धीरे अभी तो एग्जाम हो जाए हमारा, फिर कुछ और सेशंस या कुछ और वीडियोस भी ऐसी रखेंगे। ये जाननी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इंजीनियर्स के ऊपर सवाल उठाना बहुत आसान है, हर कोई बोल देगा ये क्या कर रखा है। हालांकि बहुत सारी चीज़ें चाहे सही कर रखी हो हमने ये, लेकिन पता नहीं होता है और हमें भी नहीं पता होता है। अगर इंजीनियर को ही नहीं पता है तो क्वेश्चन करने वाले को तो सिर्फ क्वेश्चन करना है, फिर हमें लगेगा हाँ हाँ यार सही में ये चीज़ गलत कर रखी है। तो हमें पॉजिटिव एस्पेक्ट्स जो हैं वो भी पता होने चाहिए, पूरी जानकारी हमारे पास होनी चाहिए, तभी तो हम किसी के सवाल को काउंटर कर पाएंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। सो राइट ऑफ वे के अंदर रोड मार्जिन आ गई आपकी, यहाँ पर शोल्डर्स आए, सबसे पहले कैरिज वे आया, फिर शोल्डर्स आए, फिर बर्म्स आ गई, फिर उसके बाद ये यहाँ पे आपकी लॉन्गिट्यूडिनल ड्रेन आ गई, वो भी रोड का ही हिस्सा है, ये सरकारी जमीन ही चल रही है अभी तक यहाँ पर। फिर उसके बाद बाउंड्रीज आ जाती हैं, फिर उसके बाद बिल्डिंग लाइन्स आ जाती हैं, जिनसे हम ये बोलते हैं कि कोई भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी या कोई बिल्डिंग्स की एक्टिविटी जो है वो उस लाइन के बियॉन्ड नहीं हो सकती है। अगर आप ऐसा बोलें कि भाई मैं तो बिल्कुल एकदम हाईवे से सटा करके वहां पे कोई बिल्डिंग खड़ी कर दूं तो नहीं, वो बिल्डिंग लाइन के बियॉन्ड आप नहीं जा पाएंगे। सो, इसके लिए वो बनाई जाती हैं। नेक्स्ट आए क्रॉस स्लोप या कैम्बर के ऊपर रोड के बीच में से रोड को उठा दिया जाता है और फिर आपने इस तरीके से ये कैम्बर प्रोवाइड कर देते हैं। ये कैम्बर डिपेंड करता है कि किस रीजन के अंदर आप हैं। बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल होता है अगर वहां पर तो कैम्बर ज़्यादा दिया जाएगा, अगर कम होता है तो कम दिया जाएगा। कंक्रीट या बिटुमिनस के केस में 2% और लाइट रेन अगर वहां पर है तो 1.7%। यही ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछा गया था एग्जाम में कि कैम्बर कितना प्रोवाइड करते हैं, 2%, 1.7%। थिन बिटुमिनस सरफेस है तो 2.5% और लाइट रेन के केस में 2%। अर्दन अगर आपके पास है तो 4 एंड 3 हो जाएगा। ग्रेवल वाटर बाउंड मैकेडम के केस में 3 और 2.5। नेक्स्ट आगे बढ़े अगर हम तो ये शेप इसकी हो सकती है कैसी, पैराबॉलिक हो सकती है, स्ट्रेट हो सकती है, कंबाइंड हो सकती है। The width of carriageway for a 2 lane road with raised curb, अगर 2 लेन रोड है और रेज्ड कर्व है तो उस केस में 7.5 मीटर, थोड़ी सी देर पहले ही हमने देखा था।
Next, the range of camber provided in the area of heavy rainfall for water bound macadam WBM. Heavy rainfall है अगर आपके पास और वाटर बाउंड मैकेडम है, water bound macadam heavy rainfall अगर आपके पास है तो उस केस में 3%। Next, which one of the following equipment is used to measure the pavement unevenness index? तो बम्प इंटीग्रेटर का इस्तेमाल किया जाता है। According to IRC the width of carriageway is, width of carriageway कितना कंसीडर करते हैं? 3.5 metre for single lane, 7 for two lane without raised curve, 7.5 two lane with raised curve. Single के केस में 3.75, 3.75, 15 भी नहीं, 3.75, 3.5 तो मल्टी लेन्स के केस में था। इसको करेक्ट कर लीजिए, मैं भी करेक्ट करता हूं इसको। Next, stopping sight distance is the minimum distance available on highway which is, stopping sight distance का मतलब कि आपको जैसे कोई ऑब्स्ट्रक्शन, कोई रुकावट है दिखी है, आप ब्रेक्स अप्लाई कर पाएं और उससे कोलिजन होने से पहले पहले रुक जाएं। सफिशिएंट टाइम मिले आपको डिसाइड करने के लिए कि ब्रेक्स अप्लाई करने हैं और ब्रेक अप्लाई करने तक का टाइम मिले। जैसे ही ब्रेक अप्लाई हो गए तो अब रुकने तक का टाइम मिले, तो ये एसएसडी कहलाता है। The full width of land acquired before finalizing a highway alignment is known as right of way. पूरा एक्वायर किया जाता है, ऐसा नहीं है कि बस पेवमेंट पेवमेंट ही तो बनानी है, पूरी लैंड एक्वायर की जाएगी। The reaction time for calculation of stopping distance may be assumed as, SSD के केस में 2.5 सेकंड, ओएसडी के केस में 2 सेकंड अज्यूम करते हैं। When the highway pavement surface is smooth and also wet, तो उस केस में कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो है वो रिड्यूस हो जाता है। स्मूथ हो और अगर वेट हो तो रिड्यूस हो जाएगा।
साइड डिस्टेंस कंसिडरेशंस के अंदर अब यहाँ पर आपके पास आ जाती हैं एसएसडी। पहले एक एक करके शुरू ही कर लेते हैं हम। एसएसडी की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आता है स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस। जैसे ही रास्ते में आपको कोई ऑब्स्टेकल दिखा तो आपने कहा कि रोक देनी चाहिए व्हीकल, तो जो सोचने में टाइम लग जाता है आपका वो हो गया आपका रिएक्शन टाइम। तो उस रिएक्शन टाइम के दौरान भी व्हीकल कुछ डिस्टेंस ट्रेवल कर जाएगा जिसको बोलते हैं लैग डिस्टेंस। फिर ब्रेक अप्लाई होने शुरू हुए तो यहाँ से यहाँ तक ये आया आपके पास braking distance, B R A K I N G वाला, ब्रेक अप्लाई करने वाला, वो B R E A के वाला नहीं, तो B R A K I N G वाला। तो ये आपके पास lag distance plus braking distance मिल करके बनता है आपका स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस। ये किसके ऊपर डिपेंड करेगा, रिएक्शन टाइम कितना है, स्पीड ऑफ व्हीकल कितना है, ब्रेकिंग एफिशिएंसी कितना है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना है। यहां पर लेंथ की डायरेक्शन में फ्रिक्शन लग रहा है तो यहां पे यूज किया जाएगा 0.35 से 0.4 के बीच में। ग्रेडियंट ऑफ रोड चढ़ाई पर है या ढलान पर है। अब इन सारी बातों का यहां पर कोई मतलब नहीं है, सीधा सीधे चलते हैं फॉर्मूले की तरफ। एग्जाम में हमसे क्या पूछेगा। एसएसडी की वैल्यू आती है V T plus V square upon two G F या टू जी म्यू। तो एसएसडी का ये जो फॉर्मूला आप लिख रहे हैं v into T R, small v है यहां पर, ये वेलोसिटी मीटर पर सेकंड के अंदर, तो ये डिस्टेंस आपका कहलाता है लैग डिस्टेंस। तो अगर ऑब्जेक्टिव में आपसे सिर्फ लैग डिस्टेंस बोला तो v into T बताना है। अगर ऑब्जेक्टिव में उसने सिर्फ और सिर्फ बोला कि ब्रेकिंग डिस्टेंस बताएं मुझे, तो, तो ब्रेकिंग डिस्टेंस बताने के लिए आप v square upon two G F ही बताएंगे। ब्रेकिंग डिस्टेंस पूछा तो v square upon two G F, अगर एसएसडी पूछा है तो पूरा बताएंगे। ये गलती हम अक्सर कर देते हैं। Formula number 1, formula 2, formula 3। अगर आप अप ग्रेडियंट चढ़ाई पर जा रहे हैं v square upon two G mu plus zero point zero one N plus V T, और अगर डाउन ग्रेडियंट तो यहां पर माइनस साइन आ जाएगा बीच में। नेक्स्ट, अगर आपके पास सिंगल लेन रोड है जिसके ऊपर टू वे ट्रैफिक है, सिंगल लेन रोड, एक व्हीकल इस तरफ से भी आ रहा है, एक व्हीकल इस तरफ से आ रहा है, तो उस केस में इस व्हीकल को अपना एसएसडी चाहिए होगा, इस व्हीकल के लिए यहां पर इसको एसएसडी चाहिए होगा। इन केस अगर कोई कंफ्यूजन होती है तो कोलिजन को अवॉइड करने के लिए टू एसएसडी चाहिए होगा जब सिंगल लेन रोड हो और टू वे ट्रैफिक उसके ऊपर होता है तो। तो फर्स्ट पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव में अगर ये लाइन लिख देगा single lane road with two way traffic तो आपको समझ जाना है ट्वाइस ऑफ एसएसडी आंसर होगा आपका। For undivided highway with two way traffic effect of gradient नहीं कंसिडर किया जाता है, फॉर डिवाइडेड हाईवे ग्रेडियंट के इफेक्ट को कंसीडर करते हैं। SSD on vertical curves is calculated along the center line of the curve from which a driver, मतलब एसएसडी के केस में ड्राइवर जो है उसकी हाइट कितनी कंसीडर की जाएगी, ड्राइवर की हाइट कंसीडर की जाएगी 1.2 मीटर, और सामने जो ऑब्जेक्ट या ऑब्स्टेकल आया तो वो कम से कम 15 सेंटीमीटर का होना चाहिए।
ये ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछता है। एसएसडी अगर प्रोवाइड नहीं किया जा सकता कहीं पर तो आपको साइन बोर्ड्स प्रोवाइड करने होंगे प्रॉपर कि हाँ आप अपनी स्पीड जो है उसको कम रखें यहाँ पर। If SSD can not be provided in a particular stretch of road, proper sign boards with speed restriction should be provided. इस लाइन का मतलब क्या है, एसएसडी प्रोवाइड नहीं कर पाएंगे। अगर मान लीजिए कोई एक ऐसी रोड आई गई जहां पर एकदम से बहुत शार्प टर्न आपको देना पड़ रहा है, तो उस केस में अगर यहां आकर के कोई व्हीकल सेम स्पीड से चलता चला गया, इस तरफ चलता चला गया, मतलब रोड का कोई और अलाइनमेंट पॉसिबल ही नहीं है, रोड को ऐसे ही यहां पर ले जाना पड़ेगा। अब यहां वाला व्हीकल अगर उसी स्पीड से टर्न लेगा और यहां से सामने से अगर कोई व्हीकल आ गया तो कोलिजन होने के चांसेस बन गए। विजिबिलिटी नहीं है, इस व्हीकल को पता नहीं है कि यहाँ से कोई व्हीकल आ रहा है, तो एसएसडी नहीं मिला उसे। तो इसीलिए पहले ही हम यहाँ पर साइन बोर्ड लगा देंगे बोलते हुए कि स्पीड रिस्ट्रिक्ट कर लीजिए, यहाँ पर एक्सीडेंट प्रोन एरिया है। नेक्स्ट, ये वैल्यूज ना याद करें तो चल जाएगा, कैलकुलेट कर लीजिएगा बस, एसएसडी का फॉर्मूला आपको आना चाहिए। Consider two cars approaching from two opposite direction 90 and 60 kilometer per hour. If the reaction time is 2.5 second, coefficient of friction 0.7 है, braking efficiency 50% है, minimum sight distance required to avoid a head-on collision will be nearly. देखो व्हीकल ए की अगर हम बात करें 90 किलोमीटर पर आवर है, तो 5 बाई 18 मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए लिखेंगे इसे हम, तो ये आ जाएगा 25 metre per second. Velocity of vehicle B, ये आपके पास कितना आएगा, लगभग 25 का आप टू थर्ड कर लीजिए, वन, अ, टू थर्ड कर लीजिए, 16 17 के आसपास आना चाहिए, 16.67। अब जो एसएसडी प्रोवाइड होगा वो दोनों का होगा। SSD will be equal to SSD first vehicle का, एसएसडी सेकेंड व्हीकल का। फर्स्ट व्हीकल का एसएसडी आप लिखेंगे V into T R, reaction time 2.5 second consider करना है, तो V into T R plus V square upon two G F. G की वैल्यू यहां 10 ही ले लीजिए। फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी करेंगे हम, फ्रिक्शन जो ऑब्टेन होगा upon maximum friction, यही तो एफिशिएंसी है जो आपको दे रखी है कितनी, 50%। अगर ये 50% दे रखी है और मैक्सिमम फ्रिक्शन की वैल्यू आपको 0.7 गिवन है, तो आप यहाँ से लिख सकते हैं कि कितना फ्रिक्शन एक्चुअल में काम करेगा वहाँ, friction obtained will be 0.35। Second vehicle के लिए आंसर बताएं, ऑप्शन सी 212 मीटर। अब कुछ दोस्त बोलेंगे सर ऐसा क्वेश्चन प्री में आएगा क्या? ऑब्वियसली प्री में आएगा। फिर ऐसा आ गया एग्जाम में तो टाइम कितना ले लेगा। तो अब 48 सवाल करने के बाद एक क्वेश्चन ऐसा है जिसमें थोड़ा सा टाइम लग रहा है, वो भी कैलकुलेशन में, तो इतना तो हमें भी एडजस्ट करना होगा। 153.66, 82.19, 212 नहीं आ रहा, 210 आ रहा है, 210.24। देख लीजिए दोस्त, आप बता रहे हैं 236 आ रहा है, ये गलत जवाब कौन बता रहा है? 233.15, परफेक्ट।
चलो आगे बढ़ते हैं। Next, A road is being designed for a speed of 110 kilometer per hour on a horizontal curve with a super elevation of 8%. If the coefficient of side friction is 0.1, minimum radius of the curve required for safe vehicular movement is. अभी रुक जाए, सुपर एलिवेशन करते हैं फिर उसके बाद आएंगे इस पे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस के ऊपर। ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस में ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या चीज़ें हैं। ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस का दूसरा नाम है पासिंग साइड डिस्टेंस, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है ड्राइविंग, ड्राइवर की जो हाइट होती है वो 1.2 मीटर, सामने से जो ऑब्जेक्ट आ रहा है या दूसरा ड्राइवर आ रहा है उसकी भी हाइट 1.2 मीटर कंसीडर करते हैं ऑब्जेक्टिव में अगर पूछे तो। नेक्स्ट रिएक्शन टाइम जो कंसीडर किया जाता है, रिएक्शन टाइम 2 सेकंड कंसीडर किया जाता है यहाँ पे, और ओएसडी 3 पार्ट्स में कंसीडर किया गया। कौन से 3 पार्ट में? पहला पार्ट वो कि जब बी व्हीकल स्लो मूव कर रहा था तो ए व्हीकल कुछ दूर आकर के इसके पीछे पीछे चला, तो ए ने पहले वेलोसिटी यहां पर ए वन पोजीशन पे आके उसने बी के बराबर कर ली, फिर बी की वेलोसिटी से ए चला ए वन से ए टू तक। उसके बाद ए ने एक एस स्पेसिंग मेंटेन करते हुए यहां से जो आईआरसी रिकमेंड करता है कि 0.7 वी बी प्लस 6 होगी, उतनी स्पेसिंग मेंटेन करते हुए वो लेन चेंज करेगा, एक्सेलरेट करेगा, ओवरटेक करके फिर से एस स्पेसिंग मेंटेन करते हुए वापस अपनी लेन में चला जाएगा। तो ये यहाँ पर इसने इस ओवरटेकिंग ऑपरेशन, ओवरटेकिंग ऑपरेशन यहाँ से यहाँ तक चला, इस ऑपरेशन के दौरान उसने डिस्टेंस ट्रेवल किया small B plus two S. Small B क्या था कि उसी टाइम टी में इस बी ने बी वन पोजीशन से बी टू पोजीशन ली होगी, तो B plus two S distance उसने ट्रेवल कर लिया। इसी टाइम दौरान टी टाइम के दौरान सी सी वन से सी टू तक आ गया, तो यहाँ पर डी टू की value B plus two S हो जाएगी, डी थ्री की वैल्यू सी जो है ट्रेवल करके आया, यानी कि velocity of C into time. अगर आपको स्लो मूविंग व्हीकल जो है उसकी वेलोसिटी ना दी हो तो आप उसे कंसीडर कर सकते हैं velocity of A minus sixteen kilometre per hour, या फिर मीटर पर सेकेंड में करना हो तो 4.5 मीटर कम कर सकते हैं। आईआरसी के अकॉर्डिंग वो स्पेसिंग मेंटेन्ड जो आप लिखते हैं वो 0.7 velocity of B in metre per second plus L लिख सकते हैं, या फिर आप उसे लिख सकते हैं कि S is equal to 0.2 V capital वाला वी प्लस 6, ये आप मान सकते हैं, ये याद रखना है। नेक्स्ट बात करें तो आपको ओवरटेकिंग ऑपरेशन का जो टाइम है वो root of four S by A, और याद ये रखना है इस फॉर्मूले में root of four S by A में ए की वैल्यू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में है, तो इसे कन्वर्ट कर लीजिएगा अगर किलोमीटर पर सेकेंड पर सेक-, अ, सेकेंड में आपको दिया हुआ हो कि अगर एक्सेलरेशन की वैल्यू अगर एक्सेलरेशन की value kilometre per hour per second में अगर गिवन हो तो इसे कन्वर्ट कर लीजिएगा फिर से 60 से डिवाइड करके। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ एक और इंपॉर्टेंट बात, जहाँ पर भी ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस प्रोवाइड नहीं किया जा सकता वहाँ पर ओवरटेकिंग जोन्स प्रोवाइड करेंगे। ओवरटेकिंग जोन जो प्रोवाइड करेंगे हम उसकी डिजायरेबल लेंथ है 5 टाइम्स ऑफ ओएसडी और मिनिमम लेंथ है 3 टाइम्स ऑफ ओएसडी, इतना तो कम से कम प्रोवाइड कीजिए कीजिए, ये ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछता है। नेक्स्ट, उसके बाद आते हैं साइड डिस्टेंस एट इंटरसेक्शन। इतना डिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे कि ये यहाँ से यहाँ दिखते ही ये यहाँ तक रुक जाए, ये भी यहाँ तक रुक जाए। सबसे वर्स्ट सिनेरियो के अंदर ये हो सकता है, जब भी कोई डिलेमा कोई कंफ्यूजन होगी तो यहाँ से यहाँ ये रुक जाए, यहाँ से यहाँ ये रुक जाए, या फिर ये स्लो हो जाएगा ये जल्दी से निकल जाएगा, या ये स्लो हो जाएगा ये जल्दी से निकल जाएगा। नेक्स्ट, उसके बाद आते हैं हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट डिटेल्स के अंदर। फटाफट से काम की चीजों के ऊपर चलते हैं। ऑब्जेक्टिव में हमसे क्या-क्या पूछेगा। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होती है M V square by R. अब M V square by R को अगर आप एम जी से डिवाइड कर देंगे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को अगर आपने डिवाइड कर दिया डब्ल्यू से या एम जी से, तो इसे बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल रेशो या फिर इंपैक्ट फैक्टर बोलते हैं, सेंट्रीफ्यूगल रेशो या इंपैक्ट फैक्टर। तो पी बाई डब्ल्यू अगर आपने किया तो मतलब M V square by R था आपके पास सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और डब्ल्यू की जगह पे आपने एम जी लिख दिया तो ये आपके पास आ गया V square upon G R. और इसी के चक्कर में पूरी ये कहानी है जो भी हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट की है। अब हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट के अंदर हम क्या करेंगे, हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट में ये व्हीकल जब टर्न पे जा रहा था, मतलब इस तरीके से कुछ था ये व्हीकल, अगर, अगर ये व्हीकल टर्न पे जा रहा था तो इस तरफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इसको खींच रही, खींच रही थी, यानी कि ये वाला व्हील जस्ट उठने ही वाला था। अब इसको उठा कौन रहा है, इसको उठा रहा है पी फोर्स इस तरफ वाला, और इसका कितना डिस्टेंस है इस वाले टायर के बेस से, मतलब इसके अबाउट ही तो ये व्हीकल उठेगा, इसी के अबाउट तो ये उठ रहा है, तो P into ये H distance. इसीलिए आपने देखा होगा जितनी भी स्पोर्ट्स कार होती हैं वो सारी की सारी स्पोर्ट्स कार ग्राउंड के बहुत ही नज़दीक होती है, उनका सेंटर ऑफ मास ग्राउंड के बहुत ही नज़दीक होता है, तो ओवरटर्निंग की चांसेस उनमें बहुत कम हो जाते हैं। तो ये P into H वाला मोमेंट इसको ओवरटर्न करवा रहा था, और इसे बचा कौन रहा था, इसका खुद का मास W into ये इतना डिस्टेंस, ये इतना डिस्टेंस क्या हो जाएगा, अगर दोनों व्हील्स के बीच का डिस्टेंस B है तो B by two हो जाएगा। तो इक्विलिब्रियम के लिए या वर्स्ट केस सिनेरियो की अगर हम बात करें तो पीएच वाली मोमेंट, ओवरटर्न करने वाली मोमेंट, बचाने वाली मोमेंट जो है इसके बराबर हो, या फिर बचाने वाली मोमेंट ज्यादा होनी चाहिए एज कंपेयर टू ओवरटर्न। तो इसके अंदर अगर सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें अगर हम, तो P बाय जो आपके पास यहाँ पर P इंटू एच, अब ये W इधर ले आएँगे तो P by W equals to B by two H आ गया। तो हम ये कहेंगे कि ये वाली वैल्यू ज्यादा होनी चाहिए बचाने वाला, मतलब B by two H should be greater than P by W या V square upon G R.
इससे ज्यादा होना चाहिए सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से। स्किडिंग ना हो उसके लिए क्या जरूरी है कि जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रही है, फ्रिक्शन वाली फोर्स उससे ज्यादा हो, तभी तो वो टर्न के ऊपर जाता जाता ये व्हीकल ऐसे साइड में स्किड नहीं करेगा। कब स्किड नहीं करेगा? जब फ्रिक्शन इतना लग जाए जितनी ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, तो उस केस में म्यू की वैल्यू जो है वो V square upon G R से ज्यादा होनी चाहिए। दोनों को अगर हम कंपेयर करेंगे तो बी अपॉन टू एच भी V square upon G R या पी बाई डब्ल्यू से ज्यादा होना चाहिए, म्यू भी पी अपॉन एम जी से ज्यादा होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि कब व्हीकल स्किड करेगा ओवरटर्न करने से पहले, कि जब फ्रिक्शन ज्यादा लग रहा है, फ्रिक्शन कह रहा है मैं तो कार को ऐसे जो, सॉरी, अगर फ्रिक्शन कम लग रहा है तो मतलब कार स्किड हो रही है, ओवरटर्न नहीं हो रही, स्किड कर गई। अब ऐसे चांस होगा ना, आप एक कोई व्हीकल इमेजिन करिए तो वो व्हीकल एकदम से ऐसे टर्न लिया उस व्हीकल ने, अगर उस व्हीकल ने एकदम से ऐसे टर्न लिया तो पहला चांस ये बनता है कि वो ऐसे स्किड करता चला जाए ऐसे साइडवेज डायरेक्शन में। दूसरा चांस बनता है कि टर्न पर आते ही वो ऐसे पलट जाए। तो अगर फ्रिक्शन बहुत ज्यादा लगा तो फ्रिक्शन इसको ऐसे खिसकने ही नहीं दे रहा, फ्रिक्शन ज्यादा लगा तो वो ऐसे उसको ओवरटर्न करवा देगा। तो अगर फ्रिक्शन ज्यादा हुआ बी बाई टू एच से तो व्हीकल पहले ओवरटर्न कर जाएगा, स्किड नहीं करेगा। अगर फ्रिक्शन इतना नहीं लग रहा तो ये ऐसे साइडवेज डायरेक्शन में ऐसे कार जो आपकी है वो स्किड करती हुई चली जाएगी। तो फ्रिक्शन और इन दोनों के बीच में कंपैरिजन आप कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे आते हैं सुपर एलिवेशन। सुपर एलिवेशन से रिलेटेड बस इंपॉर्टेंट फॉर्मूले आप याद रखिएगा। कौन से इंपॉर्टेंट फॉर्मूले आपको याद रखने हैं? अगर आपने सब कुछ पढ़ लिया है तो सुपर एलिवेशन का ये कंप्लीट फॉर्मूला आप याद रख सकते हैं। अगर नहीं है, लास्ट मोमेंट पे है, तो बस मेन मेन जो फॉर्मूले हैं उनके ऊपर आप चलिएगा। कौन कौन से मेन फॉर्मूले हैं, किन में हमें कंफ्यूजन होती है, ये आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले फॉर्मूले की तरफ आते हैं। सबसे पहला फॉर्मूला बहुत ही प्यारा, बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है, जो कि आपका आता है E plus F equals to small V square upon G R. और v square upon G R हमारे पास क्या था, पी बाई डब्ल्यू या फिर P by M G equals to V square upon G R आया था। तो ये आया हमारे पास। इसी फॉर्मूले को स्मॉल we जहां भी मैं लिख रहा हूं तो स्मॉल we का मतलब है कि मैं मीटर पर सेकंड में एक्सप्रेस कर रहा हूं। अगर कैपिटल वी मैं लिख रहा हूं तो इसका मतलब है कि किलोमीटर पर आवर के अंदर वैल्यू दी हुई है। इसी फॉर्मूले को दोबारा लिख सकते हैं E plus F equals to capital V square upon one twenty seven R. इसमें जी की कैलकुलेशन सारी हो रखी है इसी के अंदर। सेकंड फॉर्मूला आता है हमारे पास जब ये बोला जाता है कि equilibrium super elevation, equilibrium super elevation, जब भी ये इक्विलिब्रियम शब्द दिख जाए और ऊपर स्टार लगा देना, चाहे तो शॉर्ट नोट्स में साइड में लिख देना कि ये मैं भूल जाऊंगा, ऐसे चांसेस हैं कि ये मैं भूल जाऊंगा, तो ध्यान रखना कि फ्रिक्शन की वैल्यू यहां पर जीरो पुट करनी होती है। तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर हम देखेंगे तो E इक्वल्स टू आ गया हमारे पास small v square upon G R, या फिर E equals to capital V square upon one twenty seven R. ये हमारे पास आ गए दो फॉर्मूले। नेक्स्ट तीसरे फॉर्मूले की अगर हम बात करें तो वो आता है हमारे पास मिक्स्ड ट्रैफिक कंडीशंस के लिए। मिक्स्ड ट्रैफिक कंडीशन का मतलब क्या है कि हम इस केस में जो डिजाइन स्पीड होती है उसको 75% कर लेते हैं, क्योंकि इंडिया जैसी कंट्री की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बहुत फास्ट मूविंग व्हीकल्स भी है, बहुत स्लो मूविंग व्हीकल्स भी है। अगर हमने पूरे हाईवे को फास्ट मूविंग व्हीकल्स के अकॉर्डिंग डिजाइन कर दिया तो रोड के आउटर सरफेस को बहुत ज़्यादा उठाना पड़ जाएगा। अब ज़्यादा अगर आपने उठा दिया तो स्लो मूविंग व्हीकल को उस टर्न के ऊपर प्रॉब्लम आएगी, वो ओवर टर्न कर सकते हैं। तो मिक्स ट्रैफिक कंडीशन में हम क्या करते हैं, डिजाइन स्पीड को, अब मिक्स ट्रैफिक कंडीशन का फॉर्मूला देख लीजिए पहले तो। मिक्स ट्रैफिक कंडीशन का फॉर्मूला सिर्फ इतना सा हो गया कि V square, capital V square है ये यहाँ पर, capital V square upon two twenty five R, ये याद कर लीजिएगा। अब इसके पीछे की कहानी क्या हुई वो बस सुन लीजिए जैसे ऐसे ही। पीछे की कहानी ये हुई कि हमने सबसे पहले इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन कंसीडर किया। हमने क्या किया, इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन कंसीडर किया, फ्रिक्शन की वैल्यू जीरो मानी। फिर हमने कहा कि वेलोसिटी को कंसीडर कर लो 75% या 3/4 डिजाइन स्पीड का, फिर उसके बाद फॉर्मूला यूज करो। तो फिर अगर हमने फॉर्मूला यूज किया तो E equals to ये वाला फॉर्मूला यूज किया V square upon G R वाला। इस फॉर्मूले को जब यूज किया तो 0.75 स्मॉल v का स्क्वायर अपॉन जी आर या कैपिटल V square upon 127 bar are वाला यूज कर सकते थे आप। तो फिर ये कन्वर्ट होकर के ये फॉर्मूला बना, याद रखिएगा, ठीक है। जहां भी इक्विलिब्रियम शब्द दिखे फ्रिक्शन को जीरो कर देना है, मिक्स ट्रैफिक कंडीशन दिखे V square upon two twenty five R, जहां भी डिजाइन शब्द दिखे कि डिजाइन के अकॉर्डिंग ही बताइए तो V square upon two two five R, क्योंकि हम डिजाइन के अकॉर्डिंग सुपर एलिवेशन बताते हैं। I hope ये सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे, कब कौन सा फॉर्मूला यूज करना है कंफ्यूजन नहीं रहेगा अभी। तो जहां भी इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन शब्द दिखेगा तो इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन के अकॉर्डिंग आपको फ्रिक्शन की वैल्यू जीरो कंसीडर करनी है, फ्रिक्शन नेग्लेक्ट करना है आपको। When the pavement is horizontal, कोई सुपर एलिवेशन नहीं प्रोवाइड किया तो दोनों टायर्स के ऊपर प्रेशर जो है, अगर, अ, पेवमेंट हॉरिजॉन्टल रखी और टर्न आ गया तो उस वक्त आपका प्रेशर जो है आउटर व्हील पे ज्यादा हो जाएगा, बाहर की तरफ ज्यादा हो जाएगा। अगर फ्रिक्शन जीरो है तो उस केस में दोनों पर बराबर होगा। अगर आपने सुपर एलिवेशन प्रोवाइड कर रखा है या फिर यूं कहें सॉरी सुपर एलिवेशन वाला तो डिस्कस कर ही लिया। ऐसे केस में जब ये रोड का सरफेस था, ये आपका व्हीकल था और इस व्हीकल का एक व्हील जस्ट रोड के सरफेस से उठा ही है ओवरटर्न के लिए, तो अब ऑब्वियस सी बात थी कि ये रोड का पेवमेंट ऐसे लेफ्ट में टर्न ले रहा होगा, नहीं राइट में। अगर ये पेवमेंट कुछ इस तरफ से जा रहा है तो इधर जाएगा, ये रोड आपका राइट में टर्न ले रहा होगा। क्या हो रहा है? हाँ अब ठीक है। अगर ये व्हीकल आपका कुछ इस प्रकार से टर्न कर रहा है तो इस तरफ ये स्किड होने की टेंडेंसी बन रही थी इसकी, इसने इसको प्रिवेंट किया, ये ओवरटर्न होगा ऐसे इस तरफ। तो ये आपके पास इनर और ये आउटर टर्न अगर राइट था तो लेफ्ट में इसकी ओवरटर्न होने की टेंडेंसी। तो अब इस केस में इसे बोलेंगे, क्योंकि ये कर्व इस तरफ है तो इसीलिए इसको इनर साइड बोलेंगे, इसको आउटर साइड बोलेंगे। तो अब आउटर व्हील पर सारा लोड आ जाएगा और इनर व्हील के ऊपर प्रेशर जो है वो जीरो हो जाएगा। हाँ PDF मिल जाएगी दोस्त, ठीक है। तो when limiting condition of overturning occurs then pressure on inner wheel is zero. Next, फिर उसके बाद बात करेंगे अगर आप ये कहते हैं कि सिर्फ फ्रिक्शन काम कर ले तो फ्रिक्शन की वैल्यू जीरो पुट कर दीजिए E plus F equals to V square upon G R में। नेक्स्ट बात आती है कि ये फॉर्मूला हमारा V square upon two twenty five R mix traffic condition के लिए यूज करेंगे हम। ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से ये छोटा सा टेबल आपको याद रखना है कि अगर आपके पास प्लेन एंड रोलिंग टेरेन है तो मैक्सिमम सुपर एलिवेशन सेवन परसेंट या फिर जीरो पॉइंट जीरो सेवन प्रोवाइड किया जाएगा। फिर उसके बाद अगर हिली टेरेन है आपके पास तो उस केस में जीरो पॉइंट वन जीरो या फिर टेन परसेंट प्रोवाइड किया जाएगा। अर्बन रोड स्ट्रेचेस के अंदर फोर परसेंट या थोड़ा कम रखते हैं हम यहाँ पे। फिर उसके बाद मिनिमम सुपर एलिवेशन दो से चार परसेंट का ड्रेनेज पर्पज के लिए प्रोवाइड कर देते हैं, जहाँ पर भी लार्ज हॉरिजॉन्टल कर्व आपको दिखता है। तो रेडियस ऑफ हॉरिजॉन्टल कर्व में मिनिमम रूलिंग रेडियस की आप कोई कर्व बनाते हैं तो एक तरीका है कि रोड को ऐसे बना देना, एक तरीका है कि रोड को एकदम इतना ऐसे कर्व दे देना, एक है कि एकदम ही दे दिया। तो यहाँ पे रेडियस बहुत कम हो गई, यहाँ रेडियस ज़्यादा थी, यहाँ रेडियस और ज़्यादा थी। तो जब भी आप डायरेक्शन को चेंज कर रहे हैं तो आप क्या बोलेंगे रोड डिजाइनर के एस्पेक्ट से, आपका दोस्त रोड डिजाइन कर रहा है तो आप उसको क्या बोलेंगे कि भाई कम से कम इतनी रेडियस तो प्रोवाइड कर ही दे, इतनी तो कम से कम रेडियस दो, मतलब बिल्कुल कम मत कर दो, कम से कम इतनी तो प्रोवाइड करो। तो वो रूलिंग मिनिमम मतलब डिजाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से कम से कम इतनी तो प्रोवाइड कर दो। तो स्पीड आपके पास upon E plus F, upon V square upon G into E plus F, E plus F की वैल्यू मैक्सिमम पुट कर दीजिए और वी की वैल्यू जो डिजाइन वाली वेलोसिटी हो वो पुट करें, तो उसके अकॉर्डिंग कम से कम कितना रेडियस देना पड़ेगा वो आ जाएगा आपके पास। सो फॉर्मूला वही है। और जब हम मेंस के क्वेश्चन करते हैं, डिज़ाइन करते हैं, तो डिज़ाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या करते हैं, सबसे पहले जो क्वेश्चन में वेलोसिटी गिवन होती है उसके अकॉर्डिंग हम मिक्स ट्रैफिक कंडीशन के अकॉर्डिंग सुपर एलिवेशन प्रोवाइड करते हैं कि कितना चाहिए होगा। अगर ये वैल्यू सात परसेंट से कम आई तो डिज़ाइन हो गया, सात परसेंट से अगर ज़्यादा आई तो ई की वैल्यू कहते हैं कि हम सेवन परसेंट अडॉप्ट कर लो। फिर चेक करेंगे कि क्या फ्रिक्शन जो है वो उस बचे हुए सेंट्रीफ्यूगेशन जो रेशियो है उसको बियर कर पाएगा या नहीं, तो फिर एफ की वैल्यू चेक करेंगे कि कितनी चाहिए होगी। अगर दोनों ही वैल्यू एक्सट्रीम आ जाए, एफ की वैल्यू भी ज़ीरो पॉइंट वन फाइव से ज़्यादा आ जाए, सुपर एलिवेशन भी सात परसेंट से ज़्यादा आ जाए, तो उस केस में हम कहेंगे स्पीड को रिस्ट्रिक्ट कर दो कि भाई अब एफ को ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट वन फाइव ले सकते थे और ई की वैल्यू सेवन ले सकते थे, तो इसके अकॉर्डिंग हम वेलोसिटी जो है वो बता दो कि मैक्सिमम से मैक्सिमम कितनी हो सकती है, लिमिटिंग वेलोसिटी हमें बतानी होगी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, एक्स्ट्रा वाइडनिंग ऑफ कर्व्स पे अगर हम आए तो एक्स्ट्रा वाइडनिंग ऑफ कर्व के अंदर N L square upon two R mechanical widening होती है, psychological widening V upon nine point five root R होती है। अगर आपसे वो बोलता है कि ऑफ ट्रैकिंग बताओ तो ऑफ ट्रैकिंग सिर्फ और सिर्फ ये बताना है। अगर आपको वो बोलता है कि ऑफ ट्रैकिंग बताओ या मैकेनिकल वाइडनिंग बताओ, अगर वो बोलता है साइकोलॉजिकल तो सिर्फ V upon nine point five root R बताना है। ठीक है, जिन दोस्तों ने अभी तक session को लाइक नहीं किया आप session को लाइक कर सकते हैं। ट्रांजिशन कर्व्स पे आते हैं। ट्रांजिशन कर्व का फटाफट, ट्रांजिशन कर्व जो है स्पाइरल या क्लोथोइड जो ट्रांजिशन कर्व है वो प्रोवाइड किया जाता है ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से, स्पाइरल या क्लोथोइड ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड किया जाता है आईआरसी जो रिकमेंड करता है। क्यों? क्योंकि ये rate of change of centrifugal acceleration भी धीरे धीरे इंट्रोड्यूस करवाता है, यूनिफॉर्मली इंट्रोड्यूस करवाता है। रेडियस ऑफ ट्रांजिशन कर्व जो है वो इनफाइनाइट होती है एक तरफ, और दूसरी तरफ जो कर्व होता है जिससे हम कनेक्ट करते हैं उसके बराबर होती है। यहाँ पर एक स्मूथ सा ट्रांजिशन इसके थ्रू होता है। अब तीन तरीके से फॉर्मूला आता है हमारे पास। पहला, rate of change of centrifugal acceleration के अकॉर्डिंग, एक्सेलरेशन की यूनिट होती है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और उसका भी चेंज तो आपके पास क्या आ जाएगा, metre per second square per second या फिर metre per second cube unit आ जाती है। तो अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है कि rate of change of centrifugal acceleration की यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकेंड क्यूब होती है।
V cube upon C R transition curve जो है उसकी लेंथ आती है आपके पास, तो ये आपको याद रखना है। सी की वैल्यू 80 अपॉन 75 प्लस 3.6 वी के बराबर होती है अगर आप मीटर पर सेकंड में पुट कर रहे हैं ये वैल्यू। अगर वी की वैल्यू किलोमीटर में पुट कर रहे हैं और आंसर मीटर पर सेकंड क्यूब में ही चाहिए तो 80 upon 75 plus capital V use कर सकते हैं। एक फॉर्मूला याद रख लेंगे तो भी बात बन जाएगी। सी की वैल्यू 0.5 से लेकर के 0.8 के बीच में लाई करनी चाहिए। तो पहला फॉर्मूला ट्रांजिशन कर्व का। दूसरा फॉर्मूला जो आपको याद रखना है वो ये याद रखना है 150x अगर आप बात कर रहे हैं प्लेन या रोलिंग टेरेन के लिए, फिर माउंटेनियस के लिए 60x और बिल्टअप एरिया के लिए 100x आपको याद रखना है। ऑब्जेक्टिव में भी ये आपसे पूछ लिया जाता है कि ट्रांजिशन कर्व के लिए मैक्सिमम पॉसिबल स्लोप जो है वो कितना है। फिर अगर आप पेवमेंट को आउटर एज के अबाउट अगर ये वाला फॉर्मूला याद रखना चाहते हैं एन ई डब्ल्यू वाला या N E W by two वाला, तो ये याद रख सकते हैं। डायरेक्टली ये hundred, one fifty X, hundred X, sixty X वाला याद रखना चाहें तो इसके अकॉर्डिंग आप याद रख सकते हैं। अब इसके अंदर एक्स क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा कि कितने अमाउंट से आपने इस पेवमेंट को उठाया है, और 150 आपके पास क्या है, 150 है कि एक मीटर हॉरिजॉन्टल चलने, अ, 150 मीटर हॉरिजॉन्टल चलने पर एक वर्टिकल चलना है। ये एक्चुअल में बता क्या रहा है, ये एक्चुअल में आपको बता रहा है कि यहाँ पे कोई, यहाँ पे कोई अगर सर्कुलर कर्व था, यहाँ से कोई रोड जा रही थी स्ट्रेट, अब इसको इस सर्कुलर कर्व पे कनेक्ट करना है अगर हमें, तो आपको सुपर एलिवेशन प्रोवाइड करना है कुछ इस प्रकार से, मतलब सर्कुलर कर्व पर इतना पेवमेंट उठ जाना चाहिए ये आउटर वाला एज इसका। अब इसके लिए हमें क्या करना होगा, धीरे धीरे इस एज को उठाना पड़ेगा कुछ इस प्रकार से, आउटर वाली एज को धीरे धीरे उठाना पड़ेगा हमें। जब आउटर वाली एज को धीरे धीरे उठाया यहाँ से हमने, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि जब 150 मीटर आप हॉरिजॉन्टल चल चुके होंगे तो एक मीटर का वर्टिकल राइज देंगे, ऐसे राइज करेंगे धीरे धीरे, ऐसे नहीं है कि एकदम से यहाँ पहले एकदम फ्लैट थी, यहाँ आते ही पेवमेंट एकदम ऐसे हो गई। 150 मीटर चलेंगे तो एक मीटर, इससे ज्यादा नहीं, इतना ही बस। फिर उसके बाद अगले 150 चले तो एक, तो फिर हम क्या कह रहे हैं कि अगर x मीटर चलना है, आप ये कह रहे हैं कि वन, अगर वन मीटर वर्टिकल राइज देना है तो 150 मीटर हॉरिजॉन्टल चलना पड़ेगा। अगर आपको x मीटर का वर्टिकल राइज देना है तो 150 x मीटर हॉरिजॉन्टल चलना पड़ेगा, सिंपल। तो आपके पास आ गया ना, ये आपके पास लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व कितना होगा, 150x के फॉर्म में हमने बता दिया। नेक्स्ट, फिर उसके बाद तीसरा केस आता है एज पर आईआरसी। आईआरसी के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो 2.7 वी स्क्वायर बाई आर, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। अगर ऑब्जेक्टिव एग्जाम में कहीं भी वो ना बोले कि कौन से मेथड के अकॉर्डिंग बताएं, वो आपको rate of change of centrifugal acceleration ना दे, कुछ भी आपको मेथड ना बोले, तो 2.7 वी स्क्वायर अपॉन आर आप यूज करके आ जाइएगा।
For steep and hilly terrain के लिए वी स्क्वायर बाय आर होता है। अगर ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछे कि ट्रांजिशन कर्व की लेंथ किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, V cube by C R भी दिया हुआ हो, वी क्यूब बाय आर भी दिया हो और वी स्क्वायर बाय आर भी दिया हो, तो ये वाला ऑप्ट कर लीजिएगा क्योंकि ये I R C के अकॉर्डिंग है। अगर हम बात करें फर्स्ट वाले के अकॉर्डिंग तो आपके पास ये था ना V cube upon C R, तो ऐसे लगता है कि वी क्यूब अपॉन आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर ये ऑप्शन भी दिया हुआ हो तो आप चूज करना I R C वाला, 2.7 वी स्क्वायर बाय आर वाला। चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट, सेटबैक डिस्टेंस, कितना डिस्टेंस आपको पीछे रखना है। अब ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा आ जाता है जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे तो इसको छोड़ सकते हैं अभी के लिए। वर्टिकल अलाइनमेंट पे आ जाते हैं। वर्टिकल अलाइनमेंट में गिने चुने तीन नहीं चार फॉर्मूले हैं, ये याद रखना है आपको कौन कौन से फॉर्मूले हैं, और एक ये वैल्यूज याद रखनी है आपको कि वर्टिकल अलाइनमेंट में रूलिंग ग्रेडियंट कितना, लिमिटिंग कितना और एक्सेप्शनल ग्रेडियंट कितना प्रोवाइड करते हैं। प्लेन या रूलिंग के अंदर 3.3, 5, 6.7, हिली के केस में 5, स्टीप के केस में ये 6 चला जाता है, लिमिटिंग में 5, 6, 7, 6.7, 7, 8। Ruling gradient design point of view से मैक्सिमम से मैक्सिमम कितना ग्रेडियंट दे सकते हैं। ग्रेडियंट का मतलब यह है कि मान लीजिए आपको ऐसी जगह पर सड़क बनाने के लिए बोला गया जहां पर चढ़ाई है, तो आप कहेंगे कि मैं रोड के ऊपर ऐसे नहीं कर देंगे ना कि व्हीकल को एकदम ऐसे अगर पॉइंट ए से लेकर के बी तक कनेक्ट करना था तो एकदम बस ऐसे डायरेक्ट कर दिया, ऐसे नहीं कनेक्ट करेंगे। ग्रेडियंट जो है वो मैक्सिमम से मैक्सिमम जो सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से कितना अडॉप्ट कर सकते हैं उसे बोला जाएगा रूलिंग ग्रेडियंट। तो डिजाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैक्सिमम से मैक्सिमम कितना। फिर उसके बाद आ जाते हैं लिमिटिंग ग्रेडियंट पे। अब लिमिटिंग ग्रेडियंट की अगर हम बात करें तो आपको ऐसी जगह जहां पर अगर ये ग्रेडियंट प्रोवाइड किया रोड के ऊपर, जैसे हिल्स के केस में आप चले गए तो हिल्स के केस में आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा कटिंग करनी पड़ेगी, पहाड़ को काटना पड़ेगा, तब जाके इतना कम ग्रेडियंट आप दे पाएंगे। तो उस केस में हम रूलिंग से थोड़ा सा ज़्यादा, जैसे अगर हम बात करें हिली के केस में रूलिंग था 5, यहाँ पर लिमिटिंग 6 तक चले जाएंगे, वहां पर थोड़ा और ग्रेडियंट हमने प्रोवाइड कर दिया वहां पर। तो लिमिटिंग ग्रेडियंट जहां कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा वहां प्रोवाइड कर देते हैं। रोलिंग टेरेन और हिली टेरेन के लिए it may be frequently necessary to adopt limiting gradient. लेकिन लिमिटिंग ग्रेडियंट ऐसा नहीं है कि आपने ये रूलिंग प्रोवाइड करना था इतना और अब आपने ये लिमिटिंग ग्रेडियंट ये ऑप्ट कर लिया, तो अब ऐसे केस में कुछ दूर पर जा करके थोड़ा हॉरिजॉन्टल स्ट्रेस देना होगा, फिर फिर से आप इसको राइज कर सकते हैं। तो कम से कम 100 मीटर का हॉरिजॉन्टल स्ट्रेस देंगे, फिर उसके बाद आप इसे प्रोवाइड करेंगे। एक्सेप्शनल ग्रेडियंट की अगर हम बात करें तो एक्सेप्शनल ग्रेडियंट के केस में अब कोई और ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास कि एकदम बहुत ही ज़्यादा स्टीप चढ़ाई आपको देनी पड़ेगी। कोई भी हिल स्टेशन पे आप घूमने चले जाते हैं तो कुछ ऐसी जगह होती है जहां अगर आप घूमने जाते हैं, आप अपनी गाड़ी से गए हुए हैं और आप अपने किसी दोस्त से पूछेंगे या वहाँ के लोकल से या टूरिस्ट गाइड से पूछेंगे तो वो आपको बोलते हैं कि वहाँ पे आप अपनी गाड़ी मत लेकर के जाइएगा, आप गाड़ी रेंट पे ले लीजिएगा, ठीक है। तो वो क्यों बोल देते हैं आपको, वो इसलिए बोल देते हैं कि कुछ ऐसी स्टीप जगह आ जाती है, बहुत ही ज़्यादा एक्सेप्शनल ग्रेडियंट होता है वहाँ पर। एक्सेप्शनल ग्रेडियंट के केस में हम हैबिचुअल नहीं होते हैं उस ग्रेडियंट पर ड्राइव करने के लिए, तो इसीलिए बोल दिया जाता है कि वहाँ के जो एक्सपर्ट ड्राइवर हैं जो ये उस, उस रोड के ऊपर चलाते ही हैं वो ले लेंगे या उन्हीं की गाड़ी आप लेकर के जाएं। तो एक्सेप्शनल ग्रेडियंट के अंदर बहुत ही शॉर्ट डिस्टेंस के अंदर बहुत लार्ज वर्टिकल राइज आपको दे दिया। फिर इसके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो आपका एक्सेप्शनल ग्रेडियंट है ये 100 मीटर से ज़्यादा लेंथ की स्ट्रेच में ना जाए, और फिर कम से कम 100 मीटर का आप इस तरीके से हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस प्रोवाइड करें, फिर ऐसे, फिर 100 इस तरीके से आप इसको लेकर के जाएंगे। So they should be limited for short stretches not exceeding about 100 metre at a stretch. और माउंटेनियस या स्टीप टेरेन के अंदर एक्सेप्शनल ग्रेडियंट जो है वो 100 मीटर के हॉरिजॉन्टल स्ट्रेच से सेपरेटेड होने चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्रिटिकल लेंथ ऑफ ग्रेड क्या होता है? क्रिटिकल लेंथ ऑफ ग्रेड, अब ये सारे ग्रेडियंट वाले टॉपिक समझने के लिए एक बार आपको पहाड़ घूमना होगा। पहाड़ों पर ज़रूर घूम के आए, कभी किसी हिल स्टेशन पे जाएं तो ये सारी चीज़ें वैसे ही विजुअलाइज हो जाएंगी, वैसे ही आपको दिख जाएंगी। क्रिटिकल लेंथ ऑफ ग्रेड क्या है कि जब आप एकदम ऐसे चढ़ाई पर अगर जा रहे हैं, यूजुअली हमारे दिमाग में आता नहीं है रोड, दिमाग में ये चीज़ बनती ही नहीं है कि रोड तो हमेशा फ्लैट ही होती है, हॉरिजॉन्टल ही होती है, ये क्यों इतने इतने ग्रेडियंट की बातें हो रही है। जबकि जो लोग एक्चुअल में रहते हैं पहाड़ या हिली रीजन के अंदर, हिली टेरेन में रहते हैं, उन्हें ये चीज़ बहुत अच्छे से फील हो जाती है कि नॉर्मल प्लेन जगह पर जो व्हीकल चल रहा था जिस वेलोसिटी से, जितनी पावर जितना एक्सेलरेट करने पर, मान लीजिए 60 किलोमीटर पर आवर पर चल रहा था, वही अगर उतनी पावर अगर आप देंगे उसको इंक्लाइन पर चलाने के लिए तो वो शायद हो सकता है 30-40 पे ही आ जाए। तो क्रिटिकल लेंथ ऑफ ग्रेड क्या बोला जाता है कि ग्रेडियंट कितना प्रोवाइड करें कि किसी हैवी लोडेड ट्रक का, अगर हैवी लोडेड ट्रक को सेव करवा दिया हमने, मान लीजिए कोई ट्रक था, अब वो ट्रक अगर जा रहा है, पता लगे इस बेचारे में वेट इतना ज़्यादा हो गया, अब वेट ज़्यादा होने की वजह से एम जी साइन थीटा भी तो इसे पीछे की तरफ खींचेगा, ये पीछे की तरफ खींच रहा है, एक लोड ज़्यादा है, ये ऊपर की तरफ इसको खींचने की कोशिश कर रहा है, तो ऐसा ना हो जाए कि ये वापस पीछे आ जाए या फिर इसका इंजन जो है उसके अंदर फेलियर आ जाए कुछ। तो उस केस में क्या होगा, आप ये जो ग्रेडियंट प्रोवाइड करते हैं ये इतना प्रोवाइडेड होना चाहिए जिससे कि एक हैवी, हैवीली लोडेड ट्रक जो आपका है या उसके मैक्सिमम कैपेसिटी तक अगर वो लोडेड है तो उसकी वेलोसिटी में 25 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा का बदलाव ना आए। तो ये क्रिटिकल लेंथ ऑफ ग्रेड कहलाता है। A speed of 25 kilometre per hour is reasonable value. This value depends on size, power, load, gradability etcetera. इतने से ज़्यादा का बदलाव उसकी वेलोसिटी में ना आए। मिनिमम ग्रेडियंट क्या यूज करते हैं? मिनिमम ग्रेडियंट का मतलब जैसे प्लेन रीजन के अंदर अगर हम बात करें तो 1 इन 500 का ग्रेडियंट प्रोवाइड कर ही दिया जाता है कि अगर आप किसी प्लेन एरिया में रह रहे हैं और रोड को अगर आप बहुत ही अपनी दिव्य दृष्टि से देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि हर आधे किलोमीटर में 1 मीटर का वर्टिकल डिस्टेंस आपको रोड पर दिखेगा ही दिखेगा, वर्टिकल राइज दिखेगा ही दिखेगा।
आपने देखा होगा अक्सर, अगर आप सिटी बड़ी है तो फिर तो कभी ध्यान नहीं दिया होगा, अगर आप किसी गांव वाले रीजन के अंदर आप देखते होंगे तो वो गांव जो होता है उस गांव के अंदर जब भी बारिश आती है तो बारिश का पानी कोई एक पर्टिकुलर जगह होती है, कोई एक पर्टिकुलर पॉन्ड होता है, उसी के अंदर पानी जाता है सारा। आपने ये चीज़ शायद ऑब्जर्व की हो नहीं हो, या फिर देख लीजिएगा आप कहीं पे कभी ऑब्जर्व करिएगा, तो एक पर्टिकुलर जगह होती है वहीं पे ही जाता है। वो क्यों जाता है? क्योंकि जनरली हमें लगता है कि लैंड जो है वो परफेक्टली एकदम फ्लैट ही है, हंड्रेड परसेंट फ्लैट है, लेकिन ऐसा नहीं होता। कुछ ना कुछ ग्रेडियंट होता ही है, कुछ ना कुछ स्लोप होता है, जिसकी वजह से जब भी बारिश हुई वो बारिश का पानी गलियों से होता हुआ और फिर उसके बाद उस पर्टिकुलर पॉइंट तक पहुंच गया। इसी प्रकार से हमारी जो रोड्स हैं या जो हमारी जो जगह है उसके ऊपर भी कुछ ना कुछ ढलान है, ग्रेडियंट प्रेजेंट ही है। डिजाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमने उसको प्रोवाइड किया, जिससे कि जब बारिश आए तो बारिश का पानी रोड के ऊपर से साइड वाली ड्रेन्स में चला गया। अब वो ड्रेन के अंदर पानी तभी तो बहेगा जब उसके अंदर ढलान होगी, उसके अंदर ग्रेडियंट प्रोवाइड करेंगे। तो वन इन फाइव हंड्रेड का कम से कम और वन इन टू हंड्रेड का अगर सॉइल वाली ड्रेन जो है उनके अंदर प्रोवाइड करते हैं। फिर उसके बाद कर्व रेजिस्टेंस क्या होता है? कर्व रेजिस्टेंस बहुत खतरनाक चीज़ है। इस चीज़ को भी आप तभी ऑब्जर्व करेंगे जब आप अगर जा रहे हैं किसी हिली एरिया के अंदर। हिली एरिया में जब आप जाएंगे तो होता क्या है, अगर आपने कर्व लिया, टर्न लिया, तो आपका पहले रोड सीधा सीधा आप जा रहे थे तो आपके व्हीकल का ट्रैक्शन था टी, लेकिन अगर आपने स्टीयर कर दिया, उसकी डायरेक्शन चेंज कर दी थीटा डिग्री से, तो अब टी कॉस थीटा ही ट्रैक्शन मिल रहा है जिस डायरेक्शन में व्हीकल को मूव करवाना है आपको, तो ये टी कॉस थीटा हुआ। ये सेम चीज़ आप ऑब्जर्व कर सकते हैं जब भी कोई हैवीली लोडेड ट्रक होगा या फिर ट्रैक्टर ट्रेलर जो होता है उसके अंदर जो ट्रेलर या ट्रॉली बोलते हैं आप, उसके अंदर अगर हैवी लोड है और अब वो ट्रैक्टर चलना शुरू कर रहा है लेकिन टर्न लेते हुए कर रहा है अगर, तो चल नहीं पाएगा, वो एकदम आगे से उठना शुरू हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि ट्रैक्शन सीधे डायरेक्शन में तो टी था, लेकिन थीटा एंगल पर होने के कारण अब टी कॉस थीटा ही मिल रहा है और कॉस थीटा अगर आगे लग गया मतलब ट्रैक्शन कम हो गया। अब क्या होगा आगे, अगर इसे बोल देते हैं कर्व रेजिस्टेंस, कर्व का रेजिस्टेंस आ गया, कमी आ गई, कितने की कमी आ गई, T minus T cos theta की कमी आ गई। पहले टी था ट्रैक्शन, अब टी कॉस थीटा हो गया, तो कितने की कमी आ गई, कितने का रेजिस्टेंस मिला इस कर्व के कारण, वो T minus T cos theta का मिला, तो इसे कर्व रेजिस्टेंस बोलते हैं। दिक्कत और ज्यादा बढ़ जाती है कब, जब अगर टर्न भी आया और चढ़ाई भी आ गई, टर्न भी आया और चढ़ाई भी आ गई। ऐसी रोड कुछ इस प्रकार से इमेजिन कर सकते हैं। जब इस रोड के ऊपर अगर कोई व्हीकल जा रहा होगा तो इस व्हीकल का एक तो खुद का वेट इसको नीचे खींच रहा होगा, एम जी साइन थीटा इसके ऊपर लग रहा होगा अगर यहाँ एंगल ये थीटा है, और एक क्या होगा, ये कर्व रेजिस्टेंस के कारण टी ट्रैक्शन यहाँ पर मिलना था, अब टी कॉस थीटा ही मिल पा रहा है, तो इस व्हीकल पर तो डबल मार हो गई, इस व्हीकल की ट्रैक्शन कैपेसिटी और रिड्यूस हो गई और प्रॉब्लम आ जाएगी यहाँ पे इसको। तो इसीलिए हम क्या कहते हैं कि इसको कुछ रियायत दो, इसको कुछ कंपनसेशन दो, तो इसको ग्रेड कंपनसेशन दे दो। तो वो ग्रेड कंपनसेशन हम कितना देते हैं, वो ग्रेड कंपनसेशन हम देते हैं thirty plus R by R या फिर सेवेंटी फाइव बाय are. और ग्रेड कंपनसेशन की ज़रूरत चार परसेंट से कम ग्रेडियंट है तो नहीं है। कंपनसेटेड ग्रेडियंट भी चार परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, उतना ठीक है, चार परसेंट तक का सहन कर सकते हैं। तो grade compensation minimum of thirty plus R by R या फिर सेवेंटी फाइव बाय are provide करेंगे। So curve resistance T minus T cos theta हो गया। Grade compensation heavily loaded vehicle था, अगर वो कर्व के ऊपर भी जा रहा है और चढ़ाई पर भी जा रहा है तो उस केस में ग्रेड को कम कर देंगे, जो कि thirty plus R by R या सेवेंटी फाइव बाय are का मिनिमम होगा। यानी कि आप ये कह लीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा जो ग्रेड कंपनसेशन प्रोवाइड करेंगे वो सेवेंटी फाइव बाय are provide करेंगे। दोबारा सुनिए शब्दों में, हमने बोला कि minimum of thirty plus R by R या फिर सेवेंटी फाइव बाय are. ये ठीक वैसा ही हो गया जैसा आपके घर वालों ने अगर आपको बोला कि हम तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार रुपये या उतने रुपए देंगे जितने का आपका फ़ोन आया। तो आपकी अगर लिमिट उन्होंने स्पेसिफाई कर दी कि दस हज़ार रुपये आपकी लिमिट है या फिर जितने का फ़ोन आया, अब फ़ोन अगर आठ हज़ार का ही आ गया तो आपके घर वाले आपको आठ हज़ार देंगे। So minimum of these quantities. तो घर वालों ने वर्ड्स क्या यूज़ किए थे कि हम तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा इतने पैसे देंगे कि या तो फ़ोन आ जाए या दस हज़ार रुपये ज़्यादा से ज़्यादा देंगे। तो it means minimum of these कि अगर आठ का फ़ोन आ गया तो आठ ही मिलेंगे आपको, नहीं तो ज़्यादा का आया, अगर बारह का आया तो दस ही मिलेंगे आपको। तो इसमें मैक्सिमम लिमिट घर वालों ने रखी कि दस हज़ार से ज़्यादा रुपए तुम्हें नहीं मिलेंगे। तो इसीलिए सेम मैक्सिमम वर्ड आप यहाँ रिलेट कर सकते हैं कि ये grade compensation subjected to a maximum of seventy five by R. तो इन जब भी किसी चीज़ का मैक्सिमम बोलते हैं कि ये चीज़ मैक्सिमम से मैक्सिमम इतनी होनी चाहिए, तो इन दोनों में से मिनिमम ऑप्ट करना है हमें। हाँ, ग्रेड कंपनसेशन जो प्रोवाइड करेंगे वो कंपनसेट करने के बाद चार परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। फिर उसके बाद आते हैं दोस्तों, अब वर्ड्स में समझना होगा आपको कि अगर डाउन ग्रेडियंट के बाद अप ग्रेडियंट दिया तो ये कैसा कर्व बना, वैली कर्व बना। स्टीप डाउन के बाद माइल्ड डाउन मिला तो कैसा हुआ, वैली कर्व बना। फिर माइल्ड अप के साथ स्टीप अप मिला तो कैसा वैली कर्व फॉर्म हुआ। फिर अगर आप बात कर रहे हैं माइल्ड अप के साथ माइल्ड डाउन आ गया तो यहाँ पे ही आपके पास क्या आ गया, समिट कर्व बन रहा है। अगर माइल्ड डाउन जा रहा है फिर स्टीप डाउन जा रहा है तो ये भी समिट, फिर स्टीप अप फिर माइल्ड अप जा रहा है तो ये भी आपका समिट कर्व। ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या चीज़ें आपको पता करनी है। पहली चीज़ आपको स्टेटमेंट के फॉर्म में समझ में आना चाहिए कि कर्व जो है वो समिट कर्व दिया हुआ है या वैली कर्व दिया हुआ है। दूसरी चीज़, इनके बीच में डेविएशन एंगल पता करना है कि ये ग्रेडियंट अगर ऐसे जा रहा था तो इस नेक्स्ट ग्रेडियंट के साथ ये यहाँ पर कितना एंगल बना रहा है, डेविएशन एंगल। सो ये N one minus N two से दिया जाता है। एल्जेब्रिक डिफरेंस लेना है। एल्जेब्रिक डिफरेंस का मतलब deviation angle between two intersecting gradients is the algebraic difference, sign के साथ वाला डिफरेंस लेना है। तो अगर पहला ग्रेडियंट पॉजिटिव था दूसरा नेगेटिव था तो N one minus minus N two, तो साइन के साथ डिफरेंस लेना है आपको।
पहली चीज़ ये याद रखनी है, फिर उसके बाद समिट कर्व से रिलेटेड फॉर्मूले याद रखने हैं। समिट कर्व के क्या फॉर्मूले, कि अगर एसएसडी गिवन है तो उस केस में length of the summit curve is greater than SSD अगर है तो N S square upon four point four हो जाएगा लेंथ ऑफ समिट कर्व। दोबारा से सुने, एसएसडी दिया हुआ है क्वेश्चन में कि एसएसडी के अकॉर्डिंग अगर समिट कर्व डिजाइन करना है तो पहले एज्यूम करेंगे कि length of the curve is greater than SSD, तो N S square upon four point four. अगर वो सही आ जाता है, आंसर भी ऐसा आया कि लेंथ ऑफ समिट कर्व जो है वो ज़्यादा है एसएसडी से, तो ठीक है हमारा आंसर। अगर ऐसा नहीं आता है तो two S minus four point four by N use करेंगे कि length of summit curve is less than S S D, तो उस केस में ये समिट कर्व प्रोवाइड कर रहे हैं। मतलब क्या है इनका, वैसे तो डिटेल में जब हमने क्लासेस ली थी तब भी पढ़ा ही था, लेकिन इसका मतलब ये है कि अगर ये कर्व था, अब इस कर्व में ये व्हीकल है यहाँ पर, मान लीजिए यहाँ तक तो थी स्ट्रेट रोड, अब समिट कर्व आ रहा है यहाँ पर ऐसे कुछ, या जो ग्रेडियंट आया ऐसे जा रहा था, अब आपको इन दोनों को समिट कर्व से कनेक्ट करना है। अब यहाँ पे आपका व्हीकल है और यहाँ से लेके यहाँ तक ही इसका एसएसडी बन रहा है बस, तो कर्व जो है एक्चुअल में लेंथ ऑफ समिट कर्व जो है वो बहुत ज़्यादा है एज कंपेयर टू एसएसडी, तो ये फॉर्मूला यूज कर लीजिए। लेकिन अगर ऐसा है कि आपका व्हीकल जो है समिट कर्व इतना सा था, व्हीकल इतना था कि व्हीकल दूर तक देख पा रहा है, तो ये लेंथ ऑफ समिट कर्व छोटी है जितना इसका एसएसडी है, व्हीकल को रुकने के लिए जितनी जगह चाहिए, तो उस केस में आप two S minus four point four by N. OSD के अकॉर्डिंग डिजाइन करेंगे तो N S square upon nine point six, two S minus nine point six by N. JEE point of view से इतने फॉर्मूले सफिशिएंट है। अगर हम बात करते हैं गेट और इंजीनियरिंग सर्विसेज की, तो उस केस में वो क्वेश्चन आपसे ये पूछ लेता कि समिट कर्व के ये फॉर्मूले यूज करके एच वन एच टू की वैल्यू कुछ और दे के पूछ लेता, N S square upon twice of root of H one plus root of H two का होल स्क्वायर। अगर वो ये बोलता कि एस एस डी के केस में ऑब्जर्वर की हाइट 1.2 ना मान करके कुछ और दे दी, ऑब्जेक्ट की हाइट 15 सेंटीमीटर ना मान करके कुछ और दे दी, तो उस केस में ये फॉर्मूला यूज करना होता है हमें। लेकिन जेई में ऐसे क्वेश्चन अब तक तो नहीं देखे गए, तो यही फॉर्मूले इन ये फॉर्मूला आया कैसे N S square upon four point four वाला, इस फॉर्मूले के अंदर एच वन एच टू की वैल्यूज ये पुट करके आया 1.2 मीटर और 0.15। सिमिलरली ओएसडी। तो समिट कर्व के ये चार फॉर्मूले आप याद रख लीजिएगा। वैली कर्व की अगर हम बात करें तो वैली कर्व के लिए दो तरीके से हम वैली कर्व प्रोवाइड करते हैं। वैली कर्व पहला तो rate of change of centrifugal acceleration, कि कंफर्ट कंडीशन रहनी चाहिए, ऐसा ना हो कि ये वैली में आया एकदम से और व्हीकल के सस्पेंशन या जो शॉक एब्जॉर्बर्स हैं वो एकदम से पूरे तरीके से कंप्रेस हो गए, तो कंफर्ट कंडीशन रहनी चाहिए। दूसरा तरीका हेडलाइट डिस्टेंस, रात के वक्त दिन में तो यहाँ से यहाँ का व्हीकल इजीली दिख जाएगा, लेकिन रात को नहीं दिखेगा। तो रात में जो ये लाइट पड़ेगी वो हेडलाइट डिस्टेंस के अकॉर्डिंग कितने दूर तक विजिबिलिटी हमेशा मेंटेन रहे, इन दोनों के अकॉर्डिंग लेंथ ऑफ जो वैली कर्व है वो ऑप्ट की जाती है। फॉर्मूले कौन से याद रखने हैं? Twice of root of N V cube by C. एक तो ये याद रखना है आपको कि लेंथ ऑफ वैली कर्व को अगर हम एक ट्रांजिशन कर्व की तरह डिजाइन करें, या अगर किलोमीटर पर आवर में होगा तो एन वी क्यूब का रूट इंटू पॉइंट थ्री एट, अगर किलोमीटर पर आवर में आपको यहाँ पर वी की वैल्यू पुट करनी पड़े। दूसरा formula N S square upon one point five plus zero point zero three five S, अगर length of valley curve greater than S S D अगर आपको दिया हुआ हो, या two S minus one point five plus zero point zero three five S by N. तो इतने से फॉर्मूले हैं, छोटे छोटे प्यारे प्यारे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब क्वेश्चंस हैं, Highway Engineering खत्म, क्वेश्चंस करते हैं। रेलवे ट्रैफिक भी पढ़ेंगे, वो अलग session में पढ़ेंगे, अभी हाईवे पढ़ रहे हैं अभी हम। Shall we start? देखिए डिजाइन स्पीड अगर आपको 60 किलोमीटर पर आवर दे रखी है, देखिए the minimum overtaking sight distance for the design speed of 60 kilometre per hour and one way traffic is. तो इस केस में आपको क्या करना है, ये व्हीकल ए था, ये व्हीकल बी है। व्हीकल ए की अगर स्पीड आपको दी गई है 60 किलोमीटर पर आवर, या ए बी रहने देते हैं फिर उसमें कंफ्यूजन होगी आपको, अगर ऐसे लिख देते हैं व्हीकल ए की स्पीड अगर आपको 60 किलोमीटर पर आवर दी गई, या फिर इसे आप 16.67 मीटर पर सेकंड लिख सकते हैं। व्हीकल बी की स्पीड आपको इसमें से कंसीडर करनी है कि डिज़ाइन वाले व्हीकल में से 16 माइनस करते होते हैं हम, तो आपके पास ये आ जाएगी 44 किलोमीटर पर आवर, या फिर 4.5 माइनस कर दीजिए इसमें से, 4.5 इसमें से माइनस कर देंगे मीटर पर सेकंड के हिसाब से, तो आपके पास 12.17 आ जाएगा। अब फटाफट से कैसे कैलकुलेट करना है आपको, सबसे पहले D one, D one is equal to B के वेलोसिटी से चलेगा ए रिएक्शन टाइम टी तक, तो 16.67 मल्टीप्लाइड बाय 2, नहीं फॉर 12.17, तो आ जाएगा 24.34 मीटर। डी टू की अगर हम बात करेंगे तो टू एस प्लस बी, अब एस की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, S will be 0.2 capital V B plus six, zero point two into forty four plus six, तो ये आपके पास आ जाएगा 8.8 प्लस 6, 14.8 मीटर। टाइम की वैल्यू और कैलकुलेट कर देते हैं, 4 इंटू 14.8 बाय ए। एक्सेलरेशन की वैल्यू आप 0.7 मान लीजिएगा, एक्सेलरेशन की वैल्यू 0.7।
Point seven small V B ले लेते हैं या मैंने कैपिटल वी बी यूज किया, 44 वाला यूज किया। पॉइंट सेवन यूज करेंगे तो small B use, V B use करिएगा। 9.19 टाइम की वैल्यू, एक्सेलरेशन की वैल्यू 0.7, तो टाइम आया 9.19 second. Two S plus B, two into velocity of B 12.17, overtaking time 9.19। Small b की जगह पे हम क्या लिख देते हैं, बी ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया इस ओवरटेकिंग ऑपरेशन के दौरान, ये बता दीजिए। डी टू की वैल्यू कितनी आई, 141.44। डी थ्री, डी थ्री आपके पास velocity of C into overtaking का टाइम 16.67, 153.19। Therefore overtaking sight distance is equal to, तीनों को ऐड कर दीजिए। एग्जाम में ऐसे सवाल सबसे लास्ट में करने हैं, मतलब आपको पता है कि आप कर तो लेंगे ही, तो सेकेंड राउंड में करने हैं सबसे लास्ट का मतलब। 318 आ जाएगा, 318 मीटर, ऑप्शन सी।
Next, the maximum safe speed on road depends on, किसके ऊपर डिपेंड करती है? रोड सरफेस कैसा है, साइड डिस्टेंस कैसा है, टाइप ऑफ कर्व्स कैसे हैं। सेटबैक डिस्टेंस और clearance distance depends on which of the following. Setback distance किसके ऊपर डिपेंड करेगा? साइड डिस्टेंस कितना चाहिए आपको, कि कितनी दूर तक कोई बिल्डिंग्स ऑब्स्टेकल्स रखे जाएँ जिससे कि अब यहाँ पे अगर कोई व्हीकल आ रहा है, यहाँ से कोई व्हीकल आ रहा है, तो यहाँ पर कोई बिल्डिंग अगर है तो कितनी दूर इसको रखा जाए, कितना सेटबैक डिस्टेंस हो। तो साइड डिस्टेंस इनके लिए कितना चाहिए हमें यहाँ पर, लेंथ ऑफ कर्व कितनी है, radius of horizontal curve, setback distance इस केस में भी प्रोवाइड कर सकते हैं हम यहाँ पर। ये कोई बिल्डिंग है, यहाँ से जो व्हीकल जा रहा है तो उसका लाइन ऑफ साइट ऐसे बन पाए इधर आने वाले ऑब्स्टेकल के लिए, तो इसको इस रोड के सेंटर लाइन से कितना दूर रखें। The headlight sight distance available at valley curves should be at least how many times of safe stopping sight distance? तो headlight sight distance SSD के बराबर कंसीडर करते हैं। Find the length of the vertical curve connecting two grades. 5% प्लस का मतलब ऊपर जा रहा है यहाँ पर प्लस पॉइंट फाइव परसेंट का और माइनस पॉइंट थ्री परसेंट का। तो जब डेविएशन एंगल निकालेंगे अगर हम तो एल्जेब्रिक डिफरेंस लेते हैं, मतलब साइन के साथ डिफरेंस लेंगे। तो पहले का साइन के साथ तो point five percent minus minus point three, तो आ गया हमारे पास zero point eight percent. Where the rate of change of grade is point one percent per 30 meter. तो आपको ये बताना है लेंथ ऑफ वर्टिकल कर्व, आपको लेंथ ऑफ वर्टिकल कर्व बताना है। डेविएशन एंगल आ गया आपके पास, प्रोपोर्शन सेम ही लेना है अब आपको। ये आपके पास 0.8% का आ गया इनका नेट ग्रेडियंट। अब आप इसे point one percent, point one with respect to 30 के हिसाब से आपको लेना है, या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि जो ग्रेडियंट आया N one minus N two with respect to this rate ले लीजिए आप। लेंथ ऑफ कर्व आप कैसे ले लीजिए, N one minus N two with respect to जो भी ये रेट दिया हुआ है, तो N one minus N two का आपके पास 0.8% आया विद रिस्पेक्ट टू 0.1% पर 30 मीटर, तो 240 आ जाएगा आंसर।
जब पिछले सवाल के अंदर वन वे ट्रैफिक के बजाय ना सिंगल लेन रोड होना चाहिए था, इसको करेक्ट कर लेते हैं जो हमने कैलकुलेशन की ना, एक न्यूमेरिकल था हमारा यहाँ पे, वन वे ट्रैफिक की जगह सिंगल लेन बोल देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन 240 आ जाएगा आंसर हमारा। Extra widening of pavement provided because of off tracking. Off tracking की वजह से जो होती है वो मैकेनिकल होती है। दोनों को मिला करके साइक-, हमें साइकोलॉजिकल प्लस मैकेनिकल को मिला करके हम बोलते हैं उसे extra widening. Longitudinal coefficient of friction 0.35 से 0.4 के बीच में होता है। Cross slope given to the pavement for safe drainage, तो उसे कैम्बर कहते हैं हम। Lateral shift in the transition curve, transition curve को एकोमोडेट करने के लिए मेन कर्व को थोड़ा शिफ्ट कर रहे हैं, तो वो जो शिफ्ट होती है वो L square upon twenty four R के बराबर होती है। The radius of horizontal circular curve 100 दी हुई है, डिजाइन स्पीड गिवन है, coefficient of lateral friction given है, rate of super elevation to be provided अगर पूरा लेटरल फ्रिक्शन डेवलप होगा तो कितना सुपर एलिवेशन चाहिए होगा बताएँ। सॉल्व करें एंड आंसर बताना है आपको। Let's begin. E plus F equals to E की value, velocity 50, radius of curve 100 meter minus 0.046 जो कि लगभग 1/21 के आसपास आएगा। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। Next question, dash in the curves the convexity is upward. Convexity is upward.
किसमें होगा? जो समिट कर्व होंगे इसमें कॉन्वेक्स है ऊपर की तरफ, केव है नीचे की तरफ। ये कौन सी शेप? कॉन्वेक्स, ये कॉनकेव समिट कर्व में। In which of the following way of highway is an emergency escape ramp provided? Emergency escape ramp, अगर मान लीजिए कोई ट्रक्स हैं तो उनका अगर मान लीजिए ब्रेक फेल हो जाता है, हैवीली लोडेड कोई भी व्हीकल है या कोई भी हो सकता है किसी भी टाइप का व्हीकल, अगर ब्रेक्स फेल हो जाएगा तो उस केस में आप कहाँ पर, किस केस में आपको इमरजेंसी एस्केप रैंप प्रोवाइड किया जाता है? सैंड से भरा हुआ रैंप होता है जिसके अंदर जा करके व्हीकल को डाल दिया जाता है, तो अपने आप ही वो उसमें फंस करके रुक जाता है। तो जब भी डाउन ग्रेड पर ढलान की तरफ व्हीकल आ रहे होते हैं और अगर ब्रेक्स फेल हो जाते हैं तब emergency ramps, escape ramp provide किए जाते हैं। सुपर एलिवेशन को एक्सप्रेस किया जाता है कि रोड की दोनों सरफेसेस के बीच में, ये अगर रोड था तो आउटर एज को हम उठा देते हैं, तो रोड के दोनों सरफेसेस के बीच में आउटर एज को अगर हमने उठा दिया तो उसे सुपर एलिवेशन कह रहे हैं। To the width of carriage way, या फिर यूँ कह लीजिए कि ई या ये टेन थीटा जो होता है उसको कहते हैं, कितना इसको उठाया है with respect to this tan theta. The highest point on road surface is known as, road surface का टॉप मोस्ट पॉइंट जो होता है उसे तो बोलते हैं क्राउन, और ये जो उठाना कितना आपने इसको राइज किया है विद रिस्पेक्ट टू हॉरिजॉन्टल, इसे बोलते हैं कैम्बर। तो आंसर होगा हाईएस्ट पॉइंट का तो crown. Next, camber of 1 in 30 का मतलब होगा 30 मीटर वाइड रोड है। Crown of the road will above. A camber of 1 in 30 means that for a 30 meter wide road, अगर आपको कैम्बर 1 इन 30 का दिया गया है तो आपको ये बताना है कि कितना राइज किया गया है। अब ये सवाल दिखने में सिंपल है लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी है। 30 मीटर वाइड रोड अगर है तो 30 मीटर वाइड रोड में आपको ये बोला गया है कि अगर 30 मीटर हॉरिजॉन्टल चलेंगे तो एक ही वर्टिकल चलना है। अब इस केस में आपको 30 मीटर में इस रोड में ये तो 15 मीटर ही होगा, तो अगर 30 मीटर पे एक चलना था तो 15 पे तो हाफ ही चलना पड़ेगा। तो आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए 0.5। 1 इन 30 का कैम्बर जरूर है, लेकिन अगर रोड ही 30 मीटर विड्थ की है तो ये कैम्बर 1 इन 30 का मतलब हुआ कि 30 मीटर हॉरिजॉन्टल जाएँगे तो एक वर्टिकल जाएँगे, तो आप तो यहाँ से यहाँ 15 ही आए हैं तो 0.5 ही जाएँगे। The intermediate sight distance is equal to ISD जो प्रोवाइड किया जाता है, जहां पर हम ओवरटेकिंग जोन नहीं प्रोवाइड कर सकते या एसएसडी नहीं प्रोवाइड हो सकता, वहां पे for the ease of overtaking operation ISD provide कर दिया जाता है। तो आईएसडी के केस में आईएसडी जो है वो ट्वाइस ऑफ एसएसडी के बराबर प्रोवाइड किया जाता है।
So twice the stopping sight distance. Which of the following are correct values of coefficient of lateral? पहले उसने लेटरल बोला है तो आंसर लेटरल वाला पहले होना चाहिए, फिर लॉन्गिट्यूडिनल, तो 0.15, 0.35. Pick up the incorrect statement from the following. इनमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है? The width of right of way is decided to accommodate. इनमें से इनकरेक्ट क्या है? क्या राइट ऑफ वे में फॉर्मेशन विड्थ आती है, मतलब जो पेवमेंट की आपकी विड्थ थी प्लस शोल्डर्स वाली आती है। साइड स्लोप्स आते हैं, आते हैं। हॉरिजॉन्टल कर्व आएगा उसमें, आएगा। राइट ऑफ वे में हॉरिजॉन्टल कर्व भी आएगा, लेकिन क्या राइट ऑफ वे में कहीं भी वर्टिकल कर्व आता है क्या? नहीं आता, तो इनकरेक्ट होगा डी, वर्टिकल कर्व। इनकरेक्ट कौन सा है इनमें से? Calculate the design rate of super elevation on a highway in plain terrain if the design speed of the highway is 80 kilometer per hour and radius of the curve is 400 meter. तो प्लेन रीजन में आपको बताना है length of transition curve. Length of transition curve आप 2.7 v square by R से यूज कर सकते हैं, कुछ नहीं बोला है उसने तो ये मेथड यूज कर लेते हैं। 2.7 80 square upon 400। Sorry my bad, ये तो आपसे सुपर एलिवेशन पूछा है, ट्रांजिशन कर्व नहीं पूछा। Transition curve design rate of super elevation पूछा है आपसे, ई पूछा है, ई कैलकुलेट करके बताएँ। सॉरी ई पूछा है, ई इज इक्वल टू किसके बराबर होगा? डिजाइन रेट ऑफ पूछा है तो V square upon two two five R, velocity की वैल्यू पुट करते हैं 80 किलोमीटर पर आवर।
7.11 आ जाएगा, 7.11 आएगा, लेकिन करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए। कैलकुलेट क्या करना, साथ ही लेंगे, हाँ ठीक है। 7.11 आया जो कि ग्रेटर देन 7% है, so therefore use 7%, option A correct answer होगा हमारा। Next question, the ideal form of the curve for summit curve is. Summit curve के लिए हम क्या यूज करते हैं? आइडियल है हमारे पास स्पाइरल। आइडियल फॉर्म जो है समिट कर्व के लिए, समिट कर्व के लिए यूज करते हैं पैराबॉलिक, लेकिन आइडियल जो है वो सर्कुलर है। समिट कर्व के लिए आइडियल कर्व जो है वो सर्कुलर है, यूज करते हैं पैराबॉलिक। लेंथ और जो ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड करते हैं वो स्पाइरल होता है। दोबारा से सुनिए, ट्रांजिशन कर्व जो प्रोवाइड करते हैं वो स्पाइरल होता है। समिट कर्व आइडियली होता है सर्कुलर, लेकिन अगर डिजाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम यूज करें तो पैराबॉलिक करते हैं, वो कन्वीनियंट होता है यूज करना। लेकिन समिट कर्व आइडियल कौन सा होता है? सर्कुलर होता है। Clear? Spiral is for transition curve, circular use करेंगे समिट कर्व के लिए। समिट कर्व के लिए आइडियल है सर्कल, लेकिन यूज जो हम करते हैं डिजाइन में जो लेना आसान होता है वो पैराबॉलिक होता है। Next, as per IRC standard maximum super elevation that can be provided on hill road, hill road के केस में 10%। The convexity provided to surface of carriageway, carriageway के सरफेस पे जो कॉन्वेक्सिटी प्रोवाइड करते हैं उसे तो कैम्बर कहा जाता है। The slope of the road pavement in the longitudinal direction, longitudinal direction में ग्रेडियंट बोल देते हैं, लेंथ की डायरेक्शन में जो रोड का स्लोप है ग्रेडियंट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन वैली कर्व का। The total length of valley curve forms by two gradient, minus three percent का और प्लस टू का, माइनस थ्री परसेंट का और प्लस टू परसेंट का। तो डेविएशन एंगल कितना आ जाएगा आपके पास? Minus three percent minus plus two percent, तो माइनस फाइव परसेंट का आ गया या फाइव परसेंट डेविएशन एंगल आ गया। उसके बाद आपको दिया गया है सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन की value point six, centrifugal acceleration 0.6 metre per second cube for a design speed of 100 kilometre per hour.
बताएं आंसर। 100 किलोमीटर पर आवर अगर आपके पास है तो स्मॉल we की वैल्यू हो जाएगी five by eighteen into hundred. तो वेलोसिटी मीटर पर सेकंड में कैलकुलेट करते हैं पहले। वैसे तो 0.278 से करते तो हम वैसे ही हो जाता 0.278 इंटू हंड्रेड, तो 27.8 मीटर पर सेकेंड पुट करिए यहाँ पे। सो ट्वाइस ऑफ एन की वैल्यू 5% मल्टीप्लाइड बाय आंसर बताएं 84.6, 84.6। Next question. A gradient along which the vehicle does not require any tractive effort to maintain a specific speed is known as, इसे floating gradient बोलते हैं। While aligning a hill, hill road with ruling gradient of 5%, horizontal curve of radius 60 meter is encountered. Supposing a maximum value of grade compensation, gradient कितना होगा, कि compensated gradient कितना होगा ये पूछा है आपसे। तो अगर आपको रूलिंग ग्रेडियंट 5% का दिया हुआ है, रूलिंग ग्रेडियंट अगर 5% का दिया हुआ है, grade compensation will be minimum of 30 plus R by R या फिर 75 बाय आर। इनका मिनिमम ऑप्ट करेंगे हम। So minimum of Thirty plus R by R या फिर seventy five by R. One point two five percent grade compensation आया है, ये हमारा ग्रेड कंपनसेशन आया है, तो इतना तो कंपनसेशन प्रोवाइड करेंगे। कंपनसेटेड ग्रेडियंट कितना होगा? कंपनसेटेड ग्रेडियंट रूलिंग माइनस ये वाला 3.75 आया है इसके अकॉर्डिंग, तो जो कि लेस देन 4% है, देयरफॉर यूज 4%। 4% बताएंगे हम, 4% यूज करेंगे। 4% ऑप्शन में ही नहीं दे रखा, 4% होना चाहिए आंसर। यहाँ पे कॉमा लगा के पढ़िए इसको दोबारा। While aligning a hill road with a ruling gradient of 5%, a horizontal curve of radius 60 meter is encountered. Supposing a maximum value of grade compensation, gradient in percentage for this would be. तो ग्रेडियंट 4 होना चाहिए वैसे तो, 5 ऑप्शन दे दिए पर पांचों ही गलत। ये कहना चाह रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा ग्रेड कंपनसेशन प्रोवाइड कर दो, तो ज़्यादा से ज़्यादा 1.25 प्रोवाइड कर सकते थे। अब 1.25 के अकॉर्डिंग भी वो 4% से कम चला गया, तो 4 होना चाहिए आइडियली हमारा आंसर, जो कि है नहीं यहाँ पे, तो यूज़ नहीं करेंगे। If the cross slope of the country lie in the range of 10 to 25%, तो उसे रोलिंग कहेंगे। On a hill road with ruling gradient of 6.5%, तो अब कंपनसेटेड ग्रेडियंट अब बता दीजिए आप, कंपनसेटेड ग्रेडियंट बता दीजिए अब।
1.07, 5.43। तो 4 प्रोवाइड करने की क्या ज़रूरत है, अभी तो ये it is greater than 4 ना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, देयरफॉर ओके। कंपनसेटेड ग्रेडियंट पूछा था हमसे। Next, when an up gradient on highway meets a steeper up gradient, when an up gradient on highway, धीरे धीरे अप जा रहा था, फिर और स्टीपर मिल गया इसको, तो ये कैसा बन गया, वैली कर्व बना, सैग कर्व बना, कंपाउंड बना, समिट बना। तो वैली या सैग दोनों एक ही बात है, माइल्ड अप फिर स्टीप अप दोनों बने, ए और बी दोनों ही करेक्ट हो जाएंगे। To determine the overtaking sight distance, the height of driver's eye 1.2 meter consider करेंगे। When an ascending gradient of 1 in 50 meets descending gradient of 1 in 50, 1 in 50 ascending वाला, 1 in 50 descending वाला, the length of summit curve for SSD of 80 meter will be। तो सबसे पहले डेविएशन एंगल कैलकुलेट कर लेते हैं, N1 minus N2, 1 in 50 minus minus 1 in 50, तो ये 2 बाई 50 आ गया, 1 बाई 25 आ गया। अब आपको मानना है कि let length of summit curve is greater than SSD, तो उस केस में लेंथ ऑफ समिट कर्व आपके पास आ गया N S square upon 4.4, N की वैल्यू 1 बाई 25, S 80 metre.
आंसर बताएं। 58 पॉइंट समथिंग आएगा, 58.18 आ रहा है, 58.18। अब ये लेंथ ऑफ समिट कर्व हमने माना था एसएसडी जो कि 80 मीटर था, उससे ज़्यादा आएगा, तो गलत हो गया हमारा अजम्पशन। तो अब मानेंगे कि length of summit curve is less than SSD. अब दूसरा फॉर्मूला यूज करिए, two S minus four point four by N वाला। एग्जैक्ट 50 आ रहा है आंसर। तो सारे टाइप के क्वेश्चन हो गए, एसएसडी का हो गया क्वेश्चन हमारा, ओएसडी का क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन हमारे समिट कर्व का हो गया, वैली कर्व का क्वेश्चन हो गए, सुपर एलिवेशन के हो गए, ग्रेड कंपनसेशन का हो गया, सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चन कवर हो गए। Next, if the design speed is V, deviation angle and radians है, then the total length of valley curve in meter is expressed as. अगर आपको किलोमीटर पर आवर में दिया हुआ हो फॉर्मूला तो 0.38 एन वी क्यूब का रूट यूज करते हैं। The target of achieving an overall density of road length in third 20 year road development plan, कितना टारगेट रखा गया? 82 किलोमीटर हर 100 किलोमीटर स्क्वायर एरिया के अंदर। For single lane traffic the desirable lane width is 3.75 metre. Based on location and function, Nagpur road plan has classified the road into 5 categories. The width of carriageway for multi-lane pavement 3.5 meter per lane. For a comfortable travel on highways, the centrifugal ratio should not exceed. Centrifugal ratio आपकी super elevation E plus F equals to V square upon GR. तो centrifugal ratio V square upon GR है, E की वैल्यू मैक्सिमम से मैक्सिमम 0.07, F की वैल्यू 0.15, तो 0.22 हमारा आंसर हो जाएगा।
सेंट्रीफ्यूगल रेशो कह लीजिए, इंपैक्ट फैक्टर कह लीजिए हॉरिजॉन्टल कर्व पर। ऑन अ हॉरिजॉन्टल कर्व, अगर पेवमेंट को हॉरिजॉन्टल रखा जाएगा तो आउटर व्हील के ऊपर प्रेशर ज़्यादा होगा as compare to inner. Next, the recommended values of camber provided on cement concrete roads 1.7 से 2% तक। आपने अगर अभी तक इस session को लाइक नहीं किया है तो आप लाइक कर सकते हैं। Grade compensation on horizontal curve on a highway is not necessary when, अगर ग्रेडियंट 4% से भी कम है या 4% से भी फ्लैटर है तो प्रोवाइड करने की ज़रूरत नहीं है। The design value of stopping sight distance for a two lane two way traffic would be, two lane two way traffic है तो एसएसडी के बराबर ही होगा, 1 लेन टू वे ट्रैफिक होता तो उस केस में डबल करते हैं हम। The width in metre of two lanes without raised curve, बिना रेज्ड कर्व की बात करेंगे तो 7 मीटर, रेज्ड कर्व तो 7.5 metre. As per IRC super elevation provide जो किया जाएगा, super elevation to be provided in horizontal curves of radius R is given by V square by 127 R अगर फ्रिक्शन को नेग्लेक्ट करें। Two lane road with design speed of 80 kilometre per hour has a horizontal curve of radius 500. What is the rate of super elevation for mixed traffic? ये क्वेश्चन तो हम कर चुके हैं। Coefficient of lateral friction point equilibrium super elevation के लिए वैसे 0.15 है, इक्विलिब्रियम के लिए तो 0 यूज किया जाएगा। क्वेश्चन पूरा पढ़ना है यहाँ पर। IRC recommendation for ruling design speed national highway के केस में 100 kilometre per hour. Desirable length of overtaking zone जो होगी वो 5 टाइम्स ऑफ ओएसडी होगी, मिनिमम होगी 3 टाइम्स, डिजायरेबल पूछा है तो 5 times. The radial acceleration of transition curve is 30 centimetre per second square, या फिर आप यूँ कह लीजिए कि सी की वैल्यू आपको 0.3 मीटर पर सेकेंड क्यूब दी हुई है। रेडियस जो दी हुई है वो 200 metre, velocity 14 metre per second. The length of the transition curve is V cube upon C R करना है हमें। हालाँकि सी की वैल्यू 0.5 से 0.8 होनी चाहिए, लेकिन क्वेश्चन में दिया है तो ठीक है।
45.73, तो लगभग 46, बहुत ही क्लोज ऑप्शंस हैं। What is the mechanical widening? Mechanical widening पूछा है आपसे, मैकेनिकल वाइडनिंग सिर्फ पूछा है। अगर एक्स्ट्रा वाइडनिंग की बात करता तो N L square upon two R plus V upon nine point five root R बताता। सिर्फ और सिर्फ मैकेनिकल वाइडनिंग पूछा है तो एन की वैल्यू नंबर ऑफ लेन्स दो मान लेंगे, रोड की विड्थ क्योंकि सेवन मीटर दी हुई है, length of sorry wheel base आपको सेवन मीटर और ये भी सेवन मीटर, दोनों सेवन है, लेंथ ऑफ व्हील बेस भी seven divided by two R, seven seven are forty nine, ये कैंसिल हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, वन बाई टेन का मतलब zero point one zero metre. A road is so designed that the stopping sight distance is 92, तो ISD कितना होगा? ISD हो जाएगा इसका डबल 184। ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। कुछ और क्वेश्चंस जो हैं वो PDF के अंदर मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा जस्ट फॉर योर प्रैक्टिस। सारे, अ, हमारे रीजन्स कवर हो ही गए हैं, हमने ट्रांजिशन कर्व भी कवर कर लिया, एक्स्ट्रा वाइडनिंग वाला पोर्शन भी कवर कर लिया, कैसे क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको नीचे टेलीग्राम का लिंक और अदर सोशल मीडिया लिंक्स जो हैं वो प्रोवाइडेड हैं, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, उन पर क्लिक करके आप वहाँ भी ज्वाइन कर सकते हैं। PDFs, नोटिफिकेशंस और तमाम तरीके की जो जानकारियाँ होती हैं उनके लिए। कल हमारा सिविल 101 यूट्यूब के ऊपर जो है चैनल, वहाँ पर सेशन होगा, उसके अंदर हम पढ़ेंगे एस्टिमेशन, कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन कल सुबह, और कल शाम को मॉक टेस्ट 3 इस चैनल के ऊपर हम करेंगे। Okay, thank you so much. Railway and traffic भी जल्दी होगा, don't worry, railway and traffic भी हम करेंगे। सो आप टेलीग्राम पर अपडेटेड रहिएगा बस। जैसे ये लाइव स्ट्रीम ख़त्म हो, आप अपने वैल्यूएबल इनपुट, वैल्यूएबल फीडबैक्स जो हैं वो भी डेफिनेटली आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में ये लाइव स्ट्रीम ख़त्म होने के बाद। इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारा अमेजिंग कंटेंट Civil Engineering का यहाँ पर आने वाला है, और अपने दोस्तों के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं। Thank you so much, take care, bye bye, good night.